जो वाटर Analysis की अगर हम लोग बात करते हैं, जो हमारा कंटेंट है आज वो वाटर से रिलेटेड है, colour, odour, taste, pH, electrical conductivity, total dissolved solid. एक कॉमन टर्म बड़ा हम लोग यूज करते हैं टीडीएस। जब भी घरों में आप आरओ लगाते हैं, एक टीडीएस मीटर लेके आते हैं, आप पूछते हैं पानी में टीडीएस कितना है, तो वो आपको एक नंबर कहता है 110, 150। So what do we mean exactly by this? ये टोटल डिसॉल्व्ड सॉलिड्स होते क्या है? Then alkalinity, hardness by EDTA method, calcium, magnesium, sodium, potassium. ये लेक्चर आज सुनने के बाद आप ये सारे टेस्ट मैं बताऊंगा होते कैसे हैं, और आपको एक बेसिक इंट्रोडक्शन मिल जाएगा कि भाई अगर वाटर Analysis की कोई बात करता है, अभी तो थ्योरी में आपने पढ़ा हार्डनेस परमानेंट और टेम्परेरी होती है, बाइकार्बोनेट कार्बोनेट्स की वजह से होती है। ये एस्टिमेट हम करते कैसे हैं पानी में, पर्पस हमारा ये है आज की लैब एक्सरसाइज का। सो, अगर आप, मेरा आपसे ये एक it's a request that all of you sit with a notebook and pen in your hand, because there will be certain things what I will be dictating. So you can always make a note of that thing, because it will be easy for you after if you are going to revise कि आज हमने लेक्चर में सीखा क्या। तो नोटबुक और पेन लेके बैठे हैं, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स उसको आप नोट कर लेंगे। मैं बोलूंगा please make a note of this, this क्या है। तो सबसे पहले आज का जो लेक्चर है वो इन टेस्ट के इर्द गिर्द चलेगा हमारा, कलर, अडर एंड टेस्ट। सबसे पहले लिखिए कलर, अडर एंड टेस्ट, इसको हम लोग कहते हैं ऑर्गेनोलेप्टिक टेस्ट, क्योंकि हम ये सेंसरी ऑर्गन से ये टेस्ट किए जाते हैं। Colour, odour and taste, these are the most important test which need to be conducted during water analysis. बिना कलर, अडर और टेस्ट के आप केमिकल टेस्टिंग पे नहीं जाएंगे, समझे आप? जैसे माइक्रोबायोलॉजिकल टेस्टिंग होती है, पानी में तीन टेस्ट होते हैं, लिख लीजिए, there are three important test which are being conducted in water analysis. First is physico physical test, second is chemical test, इसको हम कहते हैं physico chemical characterization of water, physical, chemical and biological. There are three major test which need, which is needed to be performed during water analysis. तो फिजिकल केमिकल को हमने बोला फिजिको केमिकल Analysis, और तीसरा है बायोलॉजिकल, ठीक है, फिजिकल, केमिकल, बायोलॉजिकल। तो जब भी वाटर का टेस्ट करते हैं तो जनरली पूछा जाता है वाटर का अडर क्या है, टेस्ट क्या है। ये जो ऊपर आप तीन टेस्ट देखते हैं, कलर, अडर एंड टेस्ट, क्योंकि यहाँ पे सेंसरी ऑर्गन्स हम यूज करते हैं। With the help of our tongue, with the help of our nose, with the help of our eyes, we use to give the result. तभी हमने इनको बोला organoleptic, organoleptic, O R G A N O L E P T I C, organoleptic test है। और इसके लिए, ये टेस्ट के लिए we have certified people those who use to do.
Is it clear? Suppose अगर बायोलॉजिकल टेस्ट का जब तक रिजल्ट नहीं आएगा, ये कलर अडर टेस्ट कब किए जाएँगे? जब हमारे पास बायोलॉजिकल टेस्ट आ जाएगा। क्योंकि जैसा मैंने कहा, you are using your tongue, you are using your nose to give the result, and there are certified testers. वो सर्टिफाइड टेस्टर्स ही वो रिजल्ट देंगे। वो कब रिजल्ट देंगे? जब केमिकल और बायोलॉजिकल का रिजल्ट आ चुका होगा। Is it clear और नॉट? अगर कोई पूछता है what is the odour and taste of the water, तो आप क्या कहेंगे? सर पहले मुझे बायोलॉजिकल और केमिकल रिपोर्ट दिखाइए। अगर बायोलॉजिकल ही सैंपल पास है तभी तो आप इसको टेस्ट करेंगे, अदरवाइज ये टेस्ट आप, ये टेस्ट आप नहीं कर पाएँगे। Odour test are those test which are being conducted after seeing the results of chemical and biological test results. अगर मेरा पानी का सैंपल बायोलॉजिकल सैंपल बायोलॉजी में फेल हो रहा है, मैं उसका टेस्ट नहीं कर पाऊँगा, तो इसको हम ऑर्गेनोलेप्टिक टेस्ट कहते हैं। इसके बाद जो पैरामीटर्स हैं, pH, electrical conductivity, total dissolved solids, alkalinity, hardness, calcium, magnesium, sodium and potassium, they are being classified as chemical test. इसको हम कहते हैं केमिकल टेस्ट। तो आज जितनी भी इंडस्ट्रीज हैं, जितनी, जैसे अगर आप पानी का मैं बात करूँ, हम लोग पैकेज ड्रिंकिंग वाटर लेते हैं जिसको आप लोग मिनरल वाटर कहते हैं। It is not mineral water, इसको आपने बोलना है PDW, package drinking water. For example Aquafina की bottle, Kinley, Bisleri, generally we procure it from the market and we say it is mineral water. Mineral water का कंसेप्ट क्या था? इसमें मिनरल्स हुआ होने चाहिए। तो अब ये पता लगा कि भाई पानी में भी दो ब्रांड हैं, अगर आप मार्केट में देखें, एक है आपका वेदिका ब्रांड है, एक हिमालय की बॉटल है, एक कैच की बॉटल है। वो पानी अमूमन महँगा होता है किनले और एक्वाफिना से। क्यों? आप कहते हैं सर ये बॉटल्ड एट सोर्स है, स्प्रिंग का पानी है। अगर आप वर्ल्ड की बात करें, the water is much more costlier. अगर आप किसी झरने का नेचुरल, उसको हम कहते हैं natural package drinking water, natural package drinking water, उसमें मिनरल्स होते हैं, कैल्शियम होगा, carbonate, bicarbonate, sodium, potassium, everything will be there. But ये जो पानी के, पानी का, अ, बाजारों में मिल रहा है मिनरल वाटर जिसको आप कह रहे हैं, बट एक्चुअली वो है पैकेज ड्रिंकिंग वाटर, उसका बॉटलिंग प्लांट कोई भी लगा सकता है, वो आरओ ट्रीटेड होता है। इस पानी को ट्रीट करने में होता है कि हम सारे मिनरल्स इसके कम कर देते हैं, तो एग्जैक्ट सेंस में मिनरल वाटर नहीं कहलाएगा, उसको हम कहेंगे पीडीडब्ल्यू। लेकिन अगर मिनरल वाटर कहना है तो वो, वो केवल दो कंपनी हमारे देश में, हिमालय और कैच, जिसपे रेड कलर की लेबलिंग है। अगर आपने देखा होगा हिमालय बॉटल का पानी पीना, like all of you are from Uttarakhand, अगर वहाँ पे कोई प्लांट लगाना चाहे और नेचुरल झरने का पानी भरे, आप बोलेंगे ये नेचुरल पैकेज ड्रिंकिंग वाटर है। और अगर मैं जम्मू में बैठा हूँ या मैं वाराणसी में बैठा हूँ या कानपुर में बैठा हूँ और वहाँ जमीन का पानी निकाल के उसको पानी को ट्रीट करके बॉटलिंग कर रहा हूँ, तो वो पैकेज ड्रिंकिंग वाटर है, क्योंकि मैंने पानी को ट्रीट कर दिया। So there are three Indian standards.
There are three Indian standards which are related to this. लिख लें, एक नोट कर लें, स्लाइड में भी है, अगर आप चाहते हैं you can make a note. Indian standard 10500। I am audible to all of you ना, मतलब ये the mode what I am taking, it will be a mix of Hindi and English so that all of you can understand it easily. ये समझ पा रहे हैं मुझे आप?
Yes sir.
मैं ये इंग्लिश और हिंदी मिक्स करके पढ़ाऊँगा ताकि आप समझ पाए मेरी बात। It will be easy for you कि आज की क्लास के बाद आपको ओवरऑल समझ में आ जाए कि तीन इंपॉर्टेंट इंडियन स्टैंडर्ड्स हैं जो पानी को डील करते हैं, उनके नंबर क्या है वो लिख लें कॉपी में। I S, I S means Indian standard 10500। ये जो स्टैंडर्ड है इसमें all the details are being mentioned with the limits for drinking water. Drinking water specification का किस मात्रा में हार्डनेस होनी चाहिए, कैल्शियम होना चाहिए, मैग्नीशियम होना चाहिए, all the parameters along with the limits are being mentioned in this Indian standard. So which Indian standard deals with drinking water specification? Answer is 10500. अब आप पूछेंगे कौन सा पानी? ड्रिंकिंग वाटर मतलब ट्यूबवेल का पानी, हैंड पंप का पानी, घरों में जो नलों में पानी आ रहा है, अगर मुझे उसका टेस्ट करवाना है so I need to follow Indian standard 10500। अब ड्रिंकिंग वाटर बहुत कस्बे हैं, गाँव है, वहाँ पे ट्यूबवेल से पानी सप्लाई होता है, पंपिंग स्टेशन है, है कोई स्रोत है, there are ponds, people are using, like in the hilly region there, here we say there are baulis, natural spring. तो अगर उस पानी को मुझे टेस्ट करना है तो कौन सा इंडियन स्टैंडर्ड मैं लूं? I S one zero five double zero, क्योंकि वो पानी आप डायरेक्ट लोग कंज्यूम कर रहे हैं। अगर मैं बात करता हूं package drinking water, package drinking water for example बहुत सारी कंपनीज हैं जो अपना पानी मार्केट में बेचती हैं। तो अगर आप अब ध्यान से कभी भी किसी बॉटल को देख लीजिएगा, उस पर आपको एक नंबर दिखेगा I S one four five four three. अब ध्यान से देखिएगा, जो भी आप पैकेज ड्रिंकिंग वाटर, पानी की बोतलें हर जगह मिलती हैं, चाहे वो बिसलरी की हो, किनली हो, एक्वाफिना हो, छोटी 200 एम एल की हो, उस पर एक नंबर आपको दिखेगा, I S I का मार्क लगा होगा, वहाँ एक नंबर होगा 14543। What does it mean? This is the Indian standard in which all the limits for the particular parameters, biological, chemical और फिजिकल, कौन से टेस्ट होते हैं, उनकी लिमिट्स क्या होती है, वो सारा इस स्टैंडर्ड में मेंशन्ड है। और बॉटल के ऊपर उन्होंने नंबर लगा दिया कि हमारा ये पानी इस भारतीय मानक से टेस्ट होने के बाद उसकी लिमिट इतना है, तो ये आप पीने योग्य है। So package drinking water is being analysed using Indian standard 14543।
और अब तीसरा स्टैंडर्ड है natural package drinking water. Natural means bottled at source, वो पानी जिसका प्लांट किसी पहाड़ी इलाके में लगा होगा, जिसमें आपने ट्रीटमेंट नहीं दिया, सीधे पानी जो भी स्रोत से आ रहा है सीधे आप उसकी बॉटलिंग कर रहे हैं। जो पहले वाला स्टैंडर्ड मैंने बताया 14543, इस पानी को आप ट्रीट करके बॉटल पैकेजिंग में जा रहे हैं। वो नेचुरल पैकेज ड्रिंकिंग वाटर को, नेचुरल पैकेज ड्रिंकिंग वाटर को आप कोई ट्रीटमेंट नहीं दे रहे हैं एक्सेप्ट फिल्ट्रेशन, तो उसका स्टैंडर्ड है 13428, इंडियन स्टैंडर्ड 13428। और ये पानी की बोतल कौन सी है? हिमालय, कैच, वेदिका। बिसलेरी में ही एक ब्रांड है वेदिका। अगर कभी आप दिल्ली या उधर जाएँ, अगर उत्तराखंड में नहीं, अगर डिमांड करें भाई वेदिका वाला पानी दो, तो उसमें आप देखिएगा उस पर ये नंबर होगा I S one three four two eight. So ये तीन स्टैंडर्ड्स बड़े इंपॉर्टेंट हैं। If you want all the details are present, it can be given to you, but first of all you should be aware with this numbers कि भाई दस पांच सौ, वन थ्री तेरह चार सौ अट्ठाईस, वन थ्री फोर टू एट और चौदह पांच सौ तिरालीस, वन फोर फाइव फोर थ्री, ये तीन स्टैंडर्ड बाय हार्ट पानी पे जो काम करता है उसको पता होने चाहिए, क्योंकि ये जो पानी हम पी रहे हैं, हमें ये बताया जा रहा है ये इन स्टैंडर्ड पे खरा उतर रहा है, ये भारत के स्टैंडर्ड है। सो विद मूविंग दिस, इतना क्लियर हुआ आप लोगों को, कुछ समझ में आया? मतलब is it clear?
sir third Sir third वाला एक बार फिर से बता दीजिए।
13428 इंडियन स्टैंडर्ड, ये natural package drinking water, NPDW, NPDW 14543 PDW package drinking water, और दस पांच सौ नॉर्मल ड्रिंकिंग वाटर स्पेसिफिकेशन, जैसे tubewell, hand pump, rivers, pond, lake, जो भी लोग पानी पी रहे हैं, क्योंकि वो तो कोई, ये जो दो स्टैंडर्ड है ये, ये बॉटल के लिए मैंने बताया है, और जो दस पांच सौ है वो लोकल पानी का अगर आपने टेस्ट कराना है, घर में नल में पानी आ रहा है, इसका टेस्टिंग करवाइए, तो you, you need to approach various certified labs, और उन लैब्स में इस पानी को टेस्ट करके आपको रिजल्ट मिलेगा, और रिजल्ट देखने के बाद ही आप ये समझ पाएँगे कि भाई ये पानी पोर्टेबल है, potable means it is fit for drinking और not, water is being passed और नॉट।
ये किसके लिए?
तो ये बहुत बड़ा बिजनेस है। As a student of environmental science, अगर आपने ये एक्सपर्टीज सीख ली, so there are lot of jobs what can be given to you in the testing lab, and if you can analyse, आप एक कंसल्टेंट बन सकते हैं, उन रिपोर्ट्स के देख के आप लोगों को जानकारी दे सकते हैं। जैसे आप मेडिकल लाइन में देखते हैं, डॉक्टर क्या करता है, टेस्ट करवा के रिपोर्ट देख के बताता है ना कि भाई ये ये समस्या है, ये ये दवाई खाइए। सो जितनी इंडस्ट्रीज हैं वहां पे बेसिक टेस्ट जो होते हैं वो यही टेस्ट करवाती है। बॉयलर्स, हर एक इंडस्ट्री को ये चार पानी के टेस्ट का जरूरत पड़ती ही पड़ती है, alkalinity, hardness, total dissolve solid, electrical conductivity और पीएच। और ये टेस्ट करने के बाद उस पे एक्सपर्ट कमेंट्स, अगर कोई चीज ज्यादा है तो कम कैसे करी जाए, क्या ट्रीटमेंट देना चाहिए, all this kind of things comes in the business of environment when we deals with water.
अब now water as we know it is the elixir of life. भाई हर जगह पानी, पानी की महारत आपको हासिल करनी ही है as a student of environmental science. And we all know that if the third world war, if it will be fought onto this planet Earth, it will be for fresh water. तीसरा विश्व युद्ध अगर लड़ा गया वो साफ पानी के लिए ही लड़ा जाएगा, क्योंकि we all know that we are facing this problem. और वाटर की एक समस्या है, अभी छह आठ पिछले साल न्यूज में था, छह आठ दस महीने पहले, कि नॉर्दर्न इंडिया में वाटर टेबल नीचे चला जा रहा है। नॉर्दर्न इंडिया में वाटर टेबल ड्रॉप देखा गया है। मींस जो जमीन के नीचे से हम पानी निकाल रहे हैं वो वाटर टेबल जो है वो नीचे जा रहा है। तो ये सोचने की जरूरत है, एक समय ऐसा ना आ जाए कि भाई हर जगह महा मारामारी हो पानी की। अभी भी साउथ अफ्रीकन और सब सहारन अफ्रीकन कंट्रीज में आप देखते हैं कि पानी की समस्या है। Saudi Arab is the only nation which has the desalination plant. अब आप देखिए 71% of the surface of our earth is filled with water. It is water, water everywhere, but it is saline, it is not fresh. तो अगर हम उसको डिसैलिनेट कर लें तो desalination technique is the most costliest technique, क्योंकि पानी तो इतना है, आप डिसैलिनेट करें तो सऊदी अरेबिया में डिसैलिनेशन प्लांट है and it is the most costliest technique by which they are making that water feasible for drinking. तो अभी पीने की समस्या अगर आप बात करिए, तीन स्टैंडर्ड जो मैंने आपको लिखा है, और अब हम टेस्ट की बात करेंगे so that we can aware our locality. हमारी भी जो यूनिवर्सिटी है यहाँ का हमने टेस्ट किया पानी का, and I have publish that article that the ground water quality in four district of Jammu region is below average, और लोग वो पानी पी रहे हैं। तो ये बात हमने यहाँ लोगों को जागरूक किया गाँव में कि भाई कम्युनिटी आरओ सिस्टम लगवाइए, otherwise calcium content is very high in the water what you are drinking, bicarbonate is very high, ये भी पानी पीते रहोगे लंबे समय के बाद पथरी की समस्या हो सकती है, क्योंकि इस पानी में कैल्शियम और बाइकार्बोनेट का कंटेंट बहुत ज्यादा है। इस पानी को ट्रीट करने की जरूरत है। जो संपन्न लोग हैं वो घरों में आरओ लगाए हैं तो वो ट्रीट कर लेते हैं पानी को। तभी मैंने कहा वो मिनरल वाटर नहीं रह जाता। जब आप आरओ से ट्रीटमेंट करोगे 90% of the water will be the reject, सारा मिनरल कंटेंट निकल गया। और आरओ से ट्रीट, हाँ पूछिए।
सर एक क्वेश्चन है। सर इससे बायोअक्यूमुलेशन भी होता है क्या?
क्वेश्चन सेशन को क्वेश्चन क्वेश्चन सेशन सेशन को हम एंड में रखेंगे, अभी आप पूछ लीजिए जो पूछ रहा है।
अ, सर बायोअक्यूमुलेशन इससे भी होता है क्या?
देखिए बायो एक्यूमुलेशन जो है वो फूड चेन का कंपोनेंट है। Bio accumulation means accumulate, bio accumulation means through life if you are accumulating something. Bio means life, logy means study, study of life. तो आपके अंदर कोई अगर हार्मफुल कंपोनेंट है वो सिस्टम में एक्यूमुलेट तो करेगा, तभी तो वो समस्या पैदा कर रहा है ना, सपोज कैल्शियम एंड कार्बोनेट की बात मैंने करी, पानी में ये दोनों कंटेंट ज्यादा थे और आप लगातार पानी वो पी रहे हैं जो लिमिट के ऊपर है, तो आपके सिस्टम में एक्यूमुलेशन हो रहा है हार्मफुल कंपोनेंट का थ्रू लाइफ। एंड वाटर, मैं कहता हूँ वाटर एक लाइफ है। मेरा जो कंसेप्ट है, we I say water is life. Water अपने आप में ही एक जीवन है, जीवन के लिए तो जरूरी है और ये एक जीवन भी है। तो yes, we can say that if that quality of water is not up to the mark, it is being accumulated heavy metals उसी पानी को पीने से हमारे ऑर्गन्स में एक्यूमुलेट होंगे और एक समय के बाद जो रिस्क था वो कन्वर्ट हो जाएगा disaster. Is it clear?
Yes sir.
हाँ, जैसे हम पढ़ के आए आपने बायो एक्यूमुलेशन, बायो मैग्निफिकेशन। जब हम कहते हैं accumulation which increases with the increase in trophic level, biomagnification जो आप पूछ रहे हैं एक्यूमुलेशन और मैग्निफिकेशन, कल को फूड चेन में ट्रॉफिक लेवल में वो चीज बढ़ती चली जाए। अभी हो क्या रहा है, पानी था तालाब का पानी हम पी रहे हैं या जमीन का पानी पी रहे हैं, उसमें हार्मफुल कंपोनेंट था। ये कब पता लगेगा? जब हम टेस्टिंग में एक्सपर्ट हैं और वो अच्छी एनएबीएल सर्टिफाइड लैब से हमें रिजल्ट मिला, उसको देखते हुए तो हम समझेंगे भाई इसमें कैडमियम ज्यादा है पानी में and I am drinking this water, so what will happen, it will affect my bones at certain time. तो कैडमियम से इटाई इटाई डिजीज होने का खतरा हो जाएगा। तो आप कहेंगे सर एक्यूमुलेशन हो रहा है आपको हार्मफुल कंपोनेंट का, आ कहाँ से रहा है? पानी से। तो इस स्टडी को जानते हैं आपको एक्सटेंसिव रिसर्च करना होगा, क्योंकि कैडमियम आने का स्रोत एक तो आपने पानी जाँच करके बता दिया, और भी स्रोत देखे जाएँगे कि आप खा क्या रहे हैं, कि ये जो कैडमियम आया वो पानी से ही आया है शरीर में, वो कार्बोनेट बाइकार्बोनेट पानी से ही हमारे शरीर में एक्यूमुलेट हो रहे हैं या खाने से हो रहे हैं जो फूड हम ले रहे हैं। So extensive kind of research can be taken in, and yes, we can say that this is also life, and this life what we are taking in to make us alive, we are <laughs> at a certain point of risk if we will not analyze. तो ये एलेक्सर ऑफ लाइफ है, the basic component आपने एमएससी में पढ़ा भी होगा, इसीलिए ये स्लाइड लगाई गई पानी का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे है पृथ्वी के ऊपर। और अब हम आते हैं सैंपलिंग और एनालिसिस में। तो जो वाटर की है, sampling of water is done to analyse the quality of water to ensure that it is fit for drinking. This is our theory. जो अभी मैंने आपको एक स्टैंडर्ड बताया, ये तीन ये इंडियन स्टैंडर्ड है। There are also guideline of World Health Organization, W H O. W H O ने भी लिमिट्स दी हुई हैं कि हार्डनेस इतनी होनी चाहिए, कैल्शियम पानी में इतना होना चाहिए, टीडीएस इतना होना चाहिए। तो बच्चों के दिमाग में आता है चलो ये तो थ्योरी है ना, how to test. We all know if the content of fluoride is more in water we will suffer from fluorosis, but how to analyse fluoride, question is this. अगर हम कहते हैं कि ये तो जानकारी है, ज्ञान नहीं है, ये तो थ्योरी में लिखा है नाइट्रेट से ब्लू बेबी सिंड्रोम होगा, कैडमियम से इटाई इटाई डिजीज होगी, मरकरी से मिनीमाटा डिजीज हुआ। हाउ टू चेक कि this water what is present in our village, how much amount of cadmium, mercury, Fluoride, nitrate, it is present out there. ताकि आप गाँव के लोगों को बताएँ भैया इस गाँव के दो जो आपके कुंड हैं, दो तालाब हैं, या इस जमीन का पानी इस बेल्ट का ठीक है, इस बेल्ट का ठीक नहीं है। कैसे बताएँगे? जब आप वो पानी को जाँच कर पाएँगे तब, जब आपको उतना ज्ञान होगा, आपने एमएससी मास्टर ऑफ साइंस के स्टूडेंट है, वो प्रैक्टिकल आपने किए होंगे तब। Otherwise that will remain only information, वो लोग वो पानी पी रहे हैं। Is it clear? Therefore it is much needed, we need to understand all these practicals. तो यहाँ पे यही है, जो पानी है वो डब्ल्यू एच ओ और I S की गाइडलाइन के अंदर होना चाहिए, उन पैरामीटर्स जो अभी हमने आपको दिखाए थे। ये है वो तीन standard what I was telling, 10500, 13428 and 14543. So I what I had told, it is already written out here that how we are doing the analysis and how uh, with what thing it is being related. कि दस पांच सौ ये अगर स्टैंडर्ड्स चाहिए तो वो आपको दे देंगे। अब आइए सैंपलिंग। देखिए जब भी हम लैब की बात करते हैं, आपने फर्स्ट ईयर में भी कुछ प्रैक्टिकल्स किए होंगे, कोविड के दौरान नहीं कर पाए होंगे, कुछ जानकारी आपको होगी। मैं तीन चीजें बोलता हूं, SAI, S A I, sampling, analysis, interpretation. अगर कोई आदमी कहता है I am a researcher, I am doing research, तो बोलो आपने उस डेटा को इंटरप्रेट करना है, तभी तो नई चीज आएगी ना। We need the interpretation of the data, we need the interpretation of the data, and to generate the data we have to do the analysis, and to do the analysis we need to do the sampling. तो एक बात याद कर लीजिए, सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट जो है एनवायरमेंटल साइंस में वो है sampling. Either it can be water, air, soil, waste, etcetera. Sampling protocols, what is the methodology for sampling? Generally हम ये बच्चे पूछते हैं, सर क्लोराइड का मेथड कौन सा है सर? क्लोराइड या फ्लोराइड या एल्कलिनिटी या हार्डनेस, किस किस मेथड से ये हुआ? सपोज जैसा आपने टाइट्रेशन करते हैं, हम कहते हैं ना कि you take this much amount of water sample, then add indicator, then do the titration with EDTA. Why? क्यों ईडीटीए से करूँ? क्यों 0.05 नॉर्मल या मोलर का सॉल्यूशन बनाऊँ? वाई? तो हम कहते हैं सर ये मेथड है, ये स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल है। अच्छा वो मेथड दे दिए तो हम मेथड पढ़ते हैं और प्रैक्टिकल करते हैं। कोई बच्चा ये नहीं पूछता है कि सर ये सैंपलिंग जो है उसका मेथड क्या है? You please let me know the method by which we have to do the sampling. Sampling कैसे करेंगे? किसी अगर रिवर के वाटर का मुझे एनालिसिस करना है तो किसी भी जेरिकन में पानी भर लाए, this is the way. How to sample that water, what we what need to be transfer to the lab. Lab में जो पानी आप लेके आ रहे हैं अपने घर से ही, अगर पानी की जाँच चाहते हैं तो कैसे लाए? कोका कोला की बोतल में भर लाए हैं या किसी एल्युमिनियम की बोतल में भर के लाए हैं? कौन से प्रिजर्वेटिव डाले हैं? सैंपलिंग कैसे करी थी?
सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट, क्योंकि अगर सैंपलिंग गलत है तो क्या होगा? रिजल्ट गलत, और रिजल्ट गलत तो इंटरप्रिटेशन गलत। हम जो निकालेंगे, क्योंकि हम निकाल, जो भी हमें नंबर्स आ रहे हैं वो नंबर्स रॉन्ग है, क्योंकि सैंपलिंग पे ध्यान ही नहीं। So what we have to do, we have to first focus on sampling. Methodology for sampling is needed, और उस मेथड्स को पढ़ के हमने सैंपलिंग करनी है। फिर टेस्ट के मेथड्स तो है ही हैं कि भाई फ्लोराइड करना है तो ऐसे करना है, नाइट्रेट करना है तो ऐसे करना है, हार्डनेस करनी है तो ऐसे करनी है। और ये सारे टेस्ट कहाँ होते हैं? एनवायरमेंटल लैब में होते हैं। Is it clear? Then we do the interpretation. अभी तक कोई दिक्कत या अभी तक समझ में आया जो भी बातें हुई? हेलो,
हाँ बहुत अच्छा सर, समझ में आ रहा है।
आ रहा है ना? कहीं दिक्कत हो तो आप ये पूछ सकते हैं, कहीं पे हमें आप बोल सकते हैं कि सर ये वाला पॉइंट क्लियर नहीं हो रहा है या इस पे समस्या है। तो यहाँ पे मैंने एक चार्ट में बताना चाहा है, कल का जो टेस्ट है उसमें कुछ मेटल्स के Analysis हैं। तो हमने ये समझा पानी में तीन प्रकार के Analysis हैं, बायोलॉजिकल, केमिकल, फिजिकल। बायोलॉजी में अभी हम जान नहीं रहे, हम केमिकल और फिजिकल टेस्ट की बात करेंगे। तो फिजिको केमिकल में कलर, अडर, टेस्ट को हमने ऑर्गेनोलेप्टिक टेस्ट कहा, बाकी ये सारे केमिकल टेस्ट हैं। अब केमिकल टेस्ट की जब हम बात करते हैं, केमिकल में कुछ कैटायन एनायंस आएँगे, मेटल्स आएँगे, पेस्टिसाइड्स आएँगे। ये आपने नाम सुना होगा। जब हम पानी में Analysis की बात करेंगे तो आप बोलेंगे कैटायन एंड एनायंस, तो आप बोलेंगे cation anions, which cation anions? Cations के नाम बताइए दो चार। तो आपने बोला कैल्शियम, मैग्नीशियम, सोडियम, पोटेशियम। तो calcium, magnesium, sodium, potassium are the cations. Name some anions, तो आपने कहा एनायंस में sir carbonate, bicarbonate, hydroxide, fluoride, nitrate, ये एनायंस हो गए। तो कैटायन एनायन Analysis होगा पानी में, मेटल Analysis होगा, मतलब कौन से मेटल्स का आप बोलेंगे sir cadmium, silver, lead, mercury, there are n number of heavy metals. So metal testing, cation anion की testing, pesticides, we need to test the pesticides. तो there are list of, पता है आपको पेस्टिसाइड्स की 40 पेस्टिसाइड्स का कलेक्टिव ग्रुप होता है। ये जो आप टेस्टिंग अगर प्रोफेशनल, मैंने बार बार कहा environmental science is a professional degree, ये एकेडमिक कोर्स नहीं, it's a professional course. If you are an expert you can make lot of money with this. अगर आप लैब बना लें, पानी हवा मिट्टी की लैब डाल दें, देखिए सबको जरूरत है रिजल्ट्स की। तो यहाँ पे जो टेस्टिंग है पेस्टिसाइड की, 40 पेस्टिसाइड का एक कलेक्टिव समूह है जिससे पानी में पेस्टिसाइड की टेस्टिंग होती है, और मेटल्स की टेस्टिंग होती है। मेटल्स अलग इंस्ट्रूमेंट पे जाता है, पेस्टिसाइड अलग पे जाएगा, कैटायन एनायन अलग इंस्ट्रूमेंट से चेक होंगे, और टाइट्रीमेट्रिक Analysis से alkalinity, hardness, this test are being performed using titrations.
तो पानी को हमने पाँच खंडों में बांट दिया, एक तो ऑर्गेनोलेप्टिक, फिर मेटल टेस्टिंग, फिर कैटायन, एनायंस, पेस्टिसाइड्स, और उसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट कंपोनेंट इसमें है पीएएच और PCB, polycyclic aromatic hydrocarbon and polychlorinated biphenyls. ये सारे टेस्ट पानी में होते हैं भाई। जब हम वाटर टेस्टिंग की बात करें, अभी शायद आपका पीसीबी, पीएच, पेस्टिसाइड नहीं है, जो आपका सिलेबस आप देखिएगा उसमें ये शायद चीजें नहीं थी, pesticide, PAH and PCB. Apart from this, there is an important component what is called VOC, volatile organic compounds. तो VOC, PAH, PCB और पेस्टिसाइड। अब आप कॉपी में लिख लीजिए, PAH, PCB को हम बोलते हैं semi volatile organic compound, SVOC। अगर आपसे किसी ने पूछा भाई what is the difference between VOC, volatile organic compound, and semi volatile organic compound, as a student of environmental science, आप तो फाइनल ईयर स्टूडेंट हो गए, कल को आप रिसर्च में कहीं पीएचडी के लिए आवेदन करेंगे, if you will apply for doing research, people will be asking differentiate between SVOC and VOC. ये आपको बात ये समझ जाइए, pesticide, PAH, PCB semi volatile है, इनका जो रेंज है बॉइलिंग रेंज वो वीओसी से ज्यादा है, वीओसी का कम है, वो पहले ही एवापोराइज हो जाएँगे। So there are 60 volatile organic compound, जैसे बेंजीन, टोलिन, ठीक है, वीओसी की लिस्ट आप देख लीजिएगा। तो पानी में ये सारे टेस्ट किए जाते हैं, पेस्टिसाइड का, पीएच का, पीसीबी का, मेटल्स का, cation, anions. Then basic chemical test में electrical conductivity, pH, TDS, is it clear? और ऑर्गेनोलेप्टिक में कलर, अडर, टेस्ट, और बायोलॉजिकल टेस्ट अलग है। ये समझ पाए आप मेरी बात इतनी? और ये कंप्लीट एनालिसिस का रेट आपको पता है मार्केट में कितना है? बारह हजार रुपए एक sample. Generally the labs they charge, if you want complete water analysis you have to pay 12,000 rupees for one sample, complete analysis, ये जितने पैरामीटर्स आप समझ लिया। अगर किसी को 10 सैंपल एनालाइज कराना, you have to pay one lakh twenty thousand plus GST plus tax, समझ गए? और सैंपलिंग का खर्चा अलग, केवल 10 सैंपल का रेट बता रहा हूँ, आप समझिए। सो, ये बड़ा इंपॉर्टेंट, ये वाटर है, अभी एयर सॉइल को हम टच ही नहीं कर रहे हैं। तो environmental science is a highly professional course and it's a highly, if you are an expert, a lot of avenues are there. अब ये देखिए, ये वाली स्लाइड में आपको क्या मिलता है, यहाँ हमने कुछ पैरामीटर्स लिखे हैं और कंटेनर्स लिखे हैं। पीजीएफपी यहाँ नीचे लिखा है कि किस, अगर आपने एल्केलिनिटी चेक करना है पानी में तो प्लास्टिक या ग्लास के कंटेनर में सैंपल को लाना है, प्लास्टिक का या ग्लास का। प्लास्टिक कौन सा, पॉलिथीन और इक्विवेलेंट, HDPE बोलते हैं, चलिए उतनी डेप्थ में नहीं जाएँगे, वो हम कहते हैं high density polyethylene plastic bottle. Means what I want to say, if I want to get an accurate result on alkalinity, this kind of containers will be used for sampling. कितना सैंपल साइज होना चाहिए, कौन सा प्रिजर्वेटिव में वो सैंपल कलेक्ट होना चाहिए, मैक्सिमम स्टोरेज, अगर एल्कलिनिटी आज आपने चेक करना है तो 24 घंटे में टेस्ट होना है। ये नहीं आप अपने घर से पानी आज बॉटल में लेके आए और दो दिन बाद में टेस्ट कर रहा हूँ और एल्कलिनिटी का रिजल्ट दे रहा हूँ, results are wrong. This is the maximum, मतलब 24 घंटे के अंदर एल्कलिनिटी का टेस्ट हो जाए जब सैंपलिंग करी विद इन 24 our. Fluoride 28 दिन तक आप स्टोर कर सकते हैं, हार्डनेस 6 महीने तक सैंपल पड़ा रह सकता है। Is it clear? So this is the basic list of container, what is the minimum size, what preservatives need to be added, and what is the storage, maximum storage which is being recommended. कि मैक्सिमम 6 महीने तक आप सैंपल को स्टोर कर लीजिए अगर हार्डनेस को फिर से चेक करना है। ये समझ पाए आप इतनी बात?
Yes sir.
सो आइए वही जो मैं जो मैंने आपको कहा, organoleptic test are done for the analysis of colour, odour and taste. और ये अडर और टेस्ट क्योंकि you you are using your sensory organ, so सबसे पहले आपको केमिकल और बायोलॉजिकल रिजल्ट देखेंगे तभी तो सैंपल को आप इंजेस्ट करेंगे, अदरवाइज you you can't. कोई आपसे पूछे मुझे टेस्ट बता दो सैंपल का, और इसके लिए सर्टिफाइड टेस्टर है और उसने ऐसे ही मुँह में सैंपल इंजेस्ट किया, वहाँ आपको मिल जाएगा नॉन कंप्लायंस। वो कहेंगे आपने पानी मुँह में कैसे लिया, आपने रिजल्ट तो मांगा ही नहीं, ये बायोलॉजिकल सैंपल फेल था, है ना। बायोलॉजिकली जैसे हम चेक करते हैं उसमें एमपीएन कोलीफॉर्म काउंट कितना है और ई कोलाई, ये दो इंपॉर्टेंट बायोलॉजिकल टेस्ट है, लिख लीजिए अपनी कॉपी में। MPN coliform most probable number, MPN coliform and E coli, ये बैक्टीरिया है ई कोलाई। तो ये दो टेस्ट किए जाते हैं पानी को, और अगर ये सैंपल में ई कोलाई या एमपीएन कोलीफॉर्म काउंट ज्यादा है और केमिकली पानी ठीक है, वाटर सैंपल फेल। अगर उसमें हार्डनेस, एल्कलिनिटी सब कुछ लिमिट में है, पानी बहुत अच्छा है केमिकली, कोई समस्या नहीं है, बट एमपीएन कोलीफॉर्म काउंट ज्यादा है, बैक्टीरिया ई कोलाई नंबर से ज्यादा है, तब तो आप बीमार हो जाएँगे ना। केमिकली पानी ठीक था, बायोलॉजिकली ठीक नहीं है, तो पानी का सैंपल फेल हो गया, it is not fit for drinking. तो वो जो आपने दस बारह हजार रुपये में जाँच करवाई है अपने पानी की, उसमें कंप्लीट तभी टेस्टिंग की जाती है और वहीं से पता लगता है कि पेस्टिसाइड्स, वीओसी या बायोलॉजी जो भी है, क्या चीज कम हो रही है, क्या ज्यादा हो रही है। अब आ जाइए analysis of water parameter analysis की बात कर रहे हैं यहाँ gravimetric, titrimetric, colorimetric, volumetric, turbidity metric are the various, these are the five basic major kind of chemical test. ये केमिकल टेस्ट में ये मेथड्स की मैं बात कर रहा हूँ। ग्रेविमेट्री, ग्रेविमेट्री मींस जब हम किसी चीज को बर्न करके वेट लेते हैं उसको हम कहते हैं ग्रेविमेट्रिक एनालिसिस। आपने बीएससी या प्लस टू में पढ़ा होगा। और gravimetry analysis is the only absolute analysis, all other analysis they are relative, क्योंकि हम किसी स्टैंडर्ड के रिस्पेक्ट में एनालिसिस कर रहे हैं, तो वो कौन सा एनालिसिस है? रिलेटिव। लेकिन एक ऐसा एनालिसिस जो एब्सोल्यूट है वो है gravimetry, where we burn and take the weight. For example total dissolve solid लिख लीजिए, टोटल डिसॉल्व सॉलिड, पानी में कितना घुले हुए मात्रा में सॉलिड्स हैं। Total dissolve solid means what? All those cation and anions what we were testing की calcium, sodium, potassium, carbonate, bicarbonate, hydroxide, sulphate, nitrate, fluoride, यही सब तो था ना पानी में। अब ये सब दिख थोड़ी रहा है आपको, पानी में तो डिसॉल्व्ड मात्रा में, पानी तो कलरलेस दिख रहा है, लेकिन इसी में आप कह रहे हैं इसमें इतना फ्लोराइड है सर, इतना नाइट्रेट है, इतना सल्फेट है, इतना हाइड्रोक्साइड है। तो ये सारा कैटायन एनायन का जो बैलेंस है उसको हम क्या कहते हैं? Total dissolved solids. तो उसको करना क्या है, इसको हम ग्रेविमेट्रिक मेथड से निकालते हैं। We estimate this from gravimetric analysis. This analysis is being done using gravimetry, जहां पे हम वेट करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, बहुत लोगों ने पानी कभी गर्म किया होगा, आपने देखा होगा व्हाइट एनक्रिस्टेशन बर्तन में जम जाती है। आप कहते हैं यार इसमें तो बहुत ज्यादा, पानी को गर्म करिए भगोने में, आप देखो व्हाइट इंक्रस्टेशन नीचे जम जाता है। तो आप कहते हैं ये पानी जो आप लोकल भाषा में कहते हैं पानी बहुत भारी है सर, ये पानी बहुत हल्का है, ये पानी बहुत खारा है। सुना है ना, लोग कहते हैं पानी बहुत भारी है, जब आप गर्म कर रहे हैं तो नीचे व्हाइट इंक्रस्टेशंस बन रहे हैं। अगर आपके यहाँ आरओ नहीं है, डायरेक्ट आप पानी यूज कर रहे हैं। So what is this? When we are boiling and we are seeing that there is certain amount of thing which is get which is being deposited in the vessels, that is the dissolved solids. When water is being evaporated, वो solid जो घुले हुए थे वो उड़ नहीं पाए, evaporate नहीं हो पाए, तो वो डिपॉजिट हो गए। ठीक है, is it clear? So gravimetry से हम कौन सा Analysis कर रहे हैं?
Yes sir.
Total dissolve solid. और <coughs> टोटल डिसॉल्व सॉलिड को हम अप्रोक्सीमेशन से भी दे सकते हैं। कैसे?
सर प्लीज रिपीट कर दीजिए, आपका कुछ शायद नेटवर्क इशू,
इलेक्ट्रिकल, मेरा नेटवर्क इशू क्या
नेटवर्क इशू आ रहा है शायद, आवाज साफ नहीं आ रही।
अभी आवाज अभी नहीं आ रही?
एक बार रिपीट कर दीजिए बॉइलिंग सर, आपने जो बॉइलिंग डिपॉजिट के बारे में बता रहे थे उनके।
जो पानी आप कभी अगर भगोने में पानी लेके आप गर्म करें वाटर को, और अगर आप वहाँ पे डिपोजिशन देखिए, white solid deposits are being formed in that vessel, that was the total dissolved solids which you were not able to visualize when you had not boiled that water. बिना गर्म किए वो चीज दिख नहीं रही थी। जब आपने गर्म किया तो उसके कंटेंट को देखा, आपने बोला हाँ इसमें टोटल डिसॉल्व सॉलिड्स की मात्रा ज्यादा है। तो टोटल डिसॉल्व सॉलिड्स का एनालिसिस जो होता है वो ग्रेविमेट्रिक मेथड से होता है। अब क्लियर हुआ?
Yes sir. Yes sir.
तो gravimetry analysis total dissolve solid के लिए यूज हो गई। हम total dissolve solids, electrical conductivity अगर पानी की चेक करें, या ऐसा प्रैक्टिकल आपने, ये मुझे बताइए, आपने प्रैक्टिकल किया है कोई बीएससी में? पीएच, कंडक्टिविटी, ये नहीं किया।
No sir.
अच्छा, ये डिस्टिल वाटर नाम सुना है?
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir, yes sir.
कोई मुझे बता सकता है what is distil water? Distil water किसे कहते हैं, या डीआयोनाइज वाटर?
Sir, sir water जिसमें से मिनरल निकाल दिए जाएँ सर।
हाँ, deionized means in which only H plus and OH minus ions are being present. तो we say it is distilled water. इसमें कुछ भी मिनरल्स नहीं बचा है, इसमें कोई कैटायन एनायन नहीं है। It is distilled water, purest form, H plus OH minus. Is it clear? तो जो जो लैब जो लैब में पानी आता है हम कहते हैं डिस्टिल वाटर है।
Yes sir.
What basic test you will perform to say yes it is distil water? आप ये पता कैसे करेंगे अगर मैंने आपको एक जेरिकन में पानी भर के दे दिया, कहा है distil water, how you will test कि yes it is distil water?
Sir pH value के थ्रू।
और एक टेस्ट पीएच, दूसरा ठीक है, एक टेस्ट हम पीएच करेंगे उसमें चेक करने के लिए।
Sir electric electrical conductivity के थ्रू भी हो सर।
Sir conductive.
अगर हम इलेक्ट्रोलाइज इलेक्ट्रिक उसमें प्रोवाइड कराएँगे तो उसमें किसी प्रकार का कोई करंट प्रोवाइड नहीं फ्लो नहीं होगा।
यस, ठीक है, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी नेक्स्ट, ठीक है, पीएच, ईसी, दिस टेस्ट। तीसरा है टीडीएस, टोटल डिसॉल्व सॉलिड। चौथा है अमाउंट ऑफ ऑर्गेनिक सब्सटेंस, और पांचवा है dissolved silica. So we, we generally perform five tests to ensure the quality of distilled water. To ensure the quality, क्योंकि डिस्टिल्ड वाटर की ग्रेड्स अलग-अलग हैं। There are three grades of distilled water, grade 1, grade 2, grade 3. ठीक है, तीन ग्रेड में है डिस्टिल्ड वाटर, और ये ग्रेड इन पाँच टेस्ट के बेस पे आप बताएँगे कि किस ग्रेड का डिस्टिल्ड वाटर है। और वो पाँच टेस्ट क्या है? Amount of organic substance which is being present out there, amount of dissolved silica, total dissolved solid, pH and EC. Is it clear? और आईएस का नाम लिख लीजिए, IS 1070 need to be study.
और need to be referred for establishing the grade of distilled water. लिख लीजिए I S Indian, yes,
और ये amount of silica कैसे देखेंगे सर हम डिस्टिल वाटर में?
ये प्रैक्टिकल है। सिलिका का आपको यूवी पे टेस्ट करना पड़ेगा। We will be using certain, we will be using certain reagents and we will develop the color and then we will take that water to analyze it on UV visible spectrophotometer to do this test.
ji. ji.
जैसे पानी में फ्लोराइड निकालते हैं, क्लोराइड, नाइट्रेट, हाँ, ऐसे ही, ऐसे ही डिसॉल्व सिलिका निकालने का मेथड है कि पानी में Silica कितना है, तो यूवी विजिबल पे ले जाएँगे।
सल्फेट, नाइट्रेट। Okay okay.
और amount of organic substance will be, हाँ, will be using KMnO4, KMnO4 solution डालेंगे और देखेंगे डीकलराइज हो रहा है क्या।
Organic substance.
अगर डीकलराइज हो रहा है यानी ऑर्गेनिक सब्सटेंस ऑक्सीडाइज कर रहा है। अगर उसका पिंकिश Colour decolourise हो रहा है, है ना, तो इससे पता लगाएँगे, उसको भी यूवी पे एब्जॉर्बेंस लेंगे।
Okay.
समझे आप? तो distil, distil Water को हम चेक कर रहे हैं कि किस ग्रेड का है, और वो ग्रेड और वो लिमिट किस स्टैंडर्ड में लिखी होगी, इंडियन स्टैंडर्ड 1070 या ASTM D, D for Denmark 1193।
Okay sir, okay sir.
You make a note. ये जो नंबर्स मैं बता रहा हूँ, this is all industry and professional training. ये एकेडमिक्स में कोई नहीं बता पाएँगे आपको। अगर आप किसी भी लैब में जाके पूछोगे A S T, A S T M, what is A S T M? American Standard Testing Method. आपने पूछा A S T M D one one nine three का डॉक्यूमेंट ले आइए, वो आपका मुँह देखेंगे, कहेंगे ये कौन सा डॉक्यूमेंट है। तो आप बोलेंगे जो डिस्टिल वाटर आप यूज कर रहे हो किस ग्रेड का है, कहेंगे हमें नहीं पता है, तो डिस्टिल ही वाटर है। भाई which grade, 1 2 3, you give me this standard and perform this 5 test, they, they won't be able to answer. लेकिन आप किसी इंडस्ट्री में जाते हैं, अगर आप किसी सर्टिफाइड लैब में जाते हैं, वहाँ पे टेस्ट ऐसे होते हैं, because they are charging money ना, they are charging money and they will educate you, तो they will charge money. और वो जो रिपोर्ट लिख के देंगे उसकी वैल्यू है मार्केट वैल्यू। तो अब आप समझिए प्रोफेशनल और ट्रेडिशनल रिसर्च में अंतर। अभी अगर हम एकेडमिक्स में जानकारी ले रहे हैं और अगर आप प्रोफेशनल रिसर्च कर रहे हैं, क्योंकि ये एनएबीएल लैब होनी चाहिए तभी इस टेस्ट का आपको पैसा मिलेंगे। अगर आपकी लैब एनएबीएल है तो जैसे आप खून की जाँच करवाते हैं ना, रिपोर्ट बनती है ना ब्लड टेस्ट, ऐसे ही वाटर टेस्ट का रिजल्ट रेट मैंने बता दिया, तीन सौ रुपए हार्डनेस, चार सौ रुपए क्लोराइड, दो सौ रुपए पीएच, ऐसे जो लैब्स हैं वो चार्ज करती हैं। तो जितनी इंडस्ट्रीज हैं वो पैसा देती हैं कि भैया ये पैसा ले लो, हमें पानी के रिजल्ट्स दे दो, we want the results of the water. और ये बेसिक टेस्ट हैं जो मैंने आपको भी बताया, पीएच, ईसी, टीडीएस। और जो स्पेशलाइज्ड टेस्ट है, metals, pesticide, fluoride, nitrate, they, they charge much more depending upon which heavy metal you want to know पानी में।
तो आज की क्लास के बाद हम लोग को थोड़ा सा एक ओवरव्यू, अभी एक घंटा बीत गया हमारा, अभी मुझे असाइनमेंट देनी है, वो असाइनमेंट कब दे पाएँगे? जब मैं प्रैक्टिकल आपको बता पाऊँगा हार्डनेस क्या है और एल्केलिनिटी पे कौन सी टाइट्रेशंस हैं। ये समझने अगर आप ये कहते हैं तो कल हम इसी को फोकस करेंगे, डिपेंडिंग अपॉन दी एक्सेप्टेबिलिटी कि आप लोग को कितना समझ में आ जा रहा है और कितना अच्छा लग रहा है। You first let me know this, then I will move ahead with this. समझ पाए हैं कि नहीं? Are you enjoying the class और it is getting bored?
Yes sir, enjoy करें।
Yes sir,
Yes sir, yes sir.
हाँ, तो, तो मतलब आपका इंटरेस्ट लेवल मेंटेन करना ही एक टीचर का काम है, मतलब इंटरेस्ट हटना नहीं चाहिए।
very much.
अब आइए ग्रेविमेट्री हम समझ गए टीडीएस है, टाइट्रीमेट्री, टाइट्रीमेट्रिक Analysis. अगर हम टाइट्रीमेट्रिक की बात करते हैं, मतलब जब टाइट्रेशंस करते हैं तो बड़ी प्रकार की टाइट्रेशंस हैं। There are various kinds of titration, like acid based titration, ये लिख लीजिए क्योंकि सारा कुछ मैं यहाँ पे नहीं दूँगा। मेरा पर्पज ये था something, some portion I will dictate because you will make notes of it. So कभी आप अपना नोटबुक उठाएँ तो आपको वहाँ नोट है आपके पास क्या है, लिख लीजिए टाइट्रेशन की type, acid based titration. And और ये यूज क्यों करते हैं? एसिडिटी और एल्केलिनिटी पानी में एस्टिमेट करने के लिए हम यूज करते हैं एसिड बेस्ड टाइट्रेशन, इसको हम कहते हैं एबी टाइट्रेशन, लिख लीजिए। दूसरा second, complexometric titration. Complexometric, why we use complexometric? For the estimation of hardness, calcium and magnesium, लिख लीजिए। Complexometric titration is used for estimation of hardness. आपके सिलेबस में लिखा है हार्डनेस बाय ईडीटीए मेथड। किसने पूछा नेम दी टाइट्रेशन? हार्डनेस तो ठीक है ईडीटीए से किया, ईडीटीए क्या है? इथिलीन डाइअमीन टेट्राएसिटिक एसिड। आपने बोला it is a hexadentate ligand, it is a chelating agent, सब कहेंगे वेरी गुड, ठीक है, hardness by EDTA. What is the name of that titration? Titration का कौन सा टाइप है वो? आप कहेंगे टाइप नहीं पता भाई, there are n number of titrations, acid base, complexometric, iodine titration, redox titration, precipitation titration, potentiometric titration, कौन सी टाइट्रेशन? तो जब मैं टाइट्रीमेट्रिक की बात करता हूं उसकी टाइप्स लिख लीजिए और उसके आगे टेस्ट लिख लीजिए। As a student of environmental science you need to know what kind of, uh, uh, what kind of analysis can be done using these various kinds of titration. और ये मेरी बात याद रखिए, ये क्लासिकल केमिस्ट्री का पार्ट है। क्लासिकल केमिस्ट्री, अब जो जिस बच्चे का या जिस टीचर का अगर टाइट्रेशंस पे बहुत अच्छी कमांड है, वो सारे रिएजेंट्स और बना लेते हैं और उनका हाथ बड़ा अच्छा है, उसको हम कहते हैं ये क्लासिकल केमिस्ट्री के खलीफा है। He is very good in classical chemistry, क्योंकि क्लासिकल केमिस्ट्री के बेस पे ही ये सारे इंस्ट्रूमेंट चलेंगे। Because I have told you we need to first calibrate all the instrument. Environmental science में जो भी हम इंस्ट्रूमेंट्स यूज करते हैं हमें उनको पहले कैलिब्रेट करना पड़ता है। कैलिब्रेट किससे करते हैं? स्टैंडर्ड से। स्टैंडर्ड से कैलिब्रेशन करने के बाद हम एनालिसिस करते हैं। तो यानी जो भी एनालिसिस होती है वो रिलेटिव एनालिसिस कहलाती है, ठीक है। तो कैलिब्रेशन अगर, और यहाँ पे आप क्या कर रहे हैं, सीधे हैंड्स ऑन आपने रिएजेंट बनाया और अपनी आँख से पकड़ लिया, अपने ड्रॉप वाइज टाइट्रेशन रिजल्ट से आपने कैलकुलेट किया और उसी सैंपल को आप अब मशीन को बताएँगे इसमें इतना परसेंट आयरन है, मशीन को कैलिब्रेट कर रहा है, या इतना परसेंट कैल्शियम है, या इतना परसेंट मैग्नीशियम है। अब मुझे अननोन सैंपल्स में बताओ। Means if the standardization of the analytical tool is correct, then it will give you the right result. If calibration is wrong, then all the results what you are getting, it will be wrong. Generating numbers is not important. Generating quality data is important. As a scientist, आपको डाटा जनरेशन पे दिमाग नहीं लगाना है, quality data generation. You have to add one thing, Q. Q जो डेटा आपने जनरेट किया है उसकी क्वालिटी कैसी है, क्योंकि डाटा तो भाई मशीन का काम है, वो नंबर देगी, but how authentic is that number, how you will know this once you have standardize your tool. तो टाइट्रीमेट्रिक में लिख लिया आपने acid base titration. Acid base titration क्यों यूज करते हैं? एल्केलिनिटी और एसिडिटी निकालने के लिए। नेक्स्ट कॉम्प्लेक्सोमेट्रिक टाइट्रेशन, ये क्यों यूज करते हैं? हार्डनेस, कैल्शियम, मैग्नीशियम निकालने के लिए। नेक्स्ट लिखिए redox titration. Redox titrations are also known as oxidation reduction titration. Redox titration is known as oxidation reduction titration, और इसको एक और टर्म से जाना जाता है, इसको हम कहते हैं back titration, B A C K, back titration. So for which test we use redox titration? Chemical oxygen demand, नाम सुना हो, वेस्ट वाटर की अभी सर बता रहे थे, मैंने सुना अभी जस्ट जब उन्होंने इंट्रोड्यूस किया, आपका पहला लेक्चर वेस्ट वाटर पे हुआ। तो वेस्ट वाटर में जो एनालिसिस जनरली जो इंडस्ट्रीज करवाती हैं वो पाँच टेस्ट हैं। Five test are generally being conducted to know the quality of waste water, कि वेस्ट वाटर किस स्तर का वेस्ट वाटर है, कौन से पाँच टेस्ट कराने हैं। जैसे डिस्टिल वाटर के मैंने पाँच आपको बताए, पीएचईसी, टीडीएस, सिलिका और अमाउंट ऑफ ऑर्गेनिक सब्सटेंस। ऐसे ही वेस्ट वाटर के पाँच टेस्ट जरा बताएगा कोई बच्चा यहाँ पे जिसने सुबह क्लास करी है? वेस्ट वाटर का एनालिसिस अगर कराना, आप किसी इंडस्ट्री में आपकी जॉब लग गई और आपको उसने बोला भाई वेस्ट वाटर की क्वालिटी बताइए क्या है, या मेरा जो ET, हाँ बताइए,
pH pH BOD COD
Sir BOD
BOD COD,
TSS
dissolved oxygen DO.
डिजोल्व ऑक्सीजन और बीओडी का तो एक रिलेशन है।
नहीं डीओ नहीं होता सर बीओडी होगा सीओडी होगा टीएसएस
हाँ टीएसएस गुड गुड बीओडी
और कलर कलर
पाँच और टोटल सस्पेंडेड सॉलिड लिख लीजिए। Total suspended solid pH colour BOD COD generally ये तो आप कराएँगे ही कराएँगे। उसके बाद आपके ऊपर है कि आपने हैवी मेटल्स भी कराने हैं pesticide PCB pH it depends but these are the basic test COD BOD TSS pH colour आप सुनिए केमिकल ऑक्सीजन डिमांड ये किस टाइट्रेशन से होगा? सो, आपने किताबों में पढ़ा होगा वहाँ लिखा होता है भाई सीओडी डाइजेस्टर भाई सीओडी डाइजेस्टर तो ठीक है you will digest the sample but again you have to do the titration अगर आप कुछ ऑटोमेटिक मशीन्स भी आ गई हैं वो आपको रिज़ल्ट देती हैं कलर के बेस पे कलोरीमेट्रिक Analysis होता है सीओडी का। लेकिन titrimetric analysis is the most reliable thing और उसमें जो टाइट्रेशन है वो है redox titration reduction oxidation redox titration से हम सीओडी एस्टिमेट कर देते हैं। लिख लीजिए। और बीओडी हम करते हैं आयोडीन टाइट्रेशन से। आयोडीन टाइट्रेशन की दो टाइप है आइडोमेट्रिक और आईडीमेट्रिक I O D O M E T R Y iodometry और दूसरी है आईडीमेट्री आई ओ डी आई ये दोनों आइडोमेट्रिक और आईडीमेट्रिक कहलाती है आयोडीन टाइट्रेशन। जब हम सोडियम थायोसल्फेट का यूज़ करते हैं और स्टार्च, जब भी स्टार्च यूज़ हुआ, समझ जाइए आयोडीन टाइट्रेशन है। और जब भी फेरोइन इंडिकेटर यूज़ हुआ, समझ जाइए रिडॉक्स टाइट्रेशन।
सीओडी
हाँ सीओडी में हम यूज़ करते हैं फेरोइन इंडिकेटर और बीओडी में हम यूज़ करते हैं स्टार्च इंडिकेटर। Do जो है DO DO is also iodine titration. DO और बीओडी दोनों आयोडीन टाइट्रेशन और आयोडीन टाइट्रेशन में कौन सी? आइडोमेट्री आईडी नहीं आइडो इसमें भी अंतर है। आइडोमेट्री और आईडीमेट्री में अंतर। ये सब आपने पढ़ा है? ये सब पढ़ा है आपने? नहीं पढ़ा है ये। आइडोमेट्रिक टाइट्रेशन आईडीमेट्रिक हाँ?
No sir no sir no sir.
Okay because this again this is a class redox titration एक क्लास आयोडीन टाइट्रेशन एक क्लास कॉम्प्लेक्सोमेट्रिक टाइट्रेशन एक क्लास एसिड बेस्ड टाइट्रेशन एक क्लास अब एसिड बेस से एल्केलिनिटी और एसिडिटी कॉम्प्लेक्सोमेट्रिक से hardness calcium magnesium redox titration से सीओडी आयोडीन टाइट्रेशन से और आयोडीन में भी आइडोमेट्री से बीओडी और डीओ ये तो टाइट्रीमेट्रिक Analysis की बात हो गई। ग्रेविमेट्री में हम टीडीएस थे। अब आ जाइए नीचे कलोरीमेट्रिक कलोरीमेट्रिक मतलब जब हम कलर डेवलप करते हैं, अभी हम लोग कलर नहीं डेवलप कर रहे थे टाइट्रेशन से Analysis कर रहे थे। और ये वो पैरामीटर है, और टाइट्रेशन मतलब क्लासिकल केमिस्ट्री।
Is it clear? अब आ जाइए calorimetric. Calorimetric when we develop colour, तो कलोरीमेट्रिक Analysis में कुछ कैटायन एनायन का एनालिसिस हम करते हैं। जब हम यूवी विजिबल स्पेक्ट्रोफोटोमीटर को यूज करेंगे, समझ जाइए वो analysis calorimetric when we are using UV visible, because UV visible spectrophotometer works on which law? Beer-Lambert's law. It is working on absorption spectroscopy. Absorption spectroscopy पे काम करता है हमारा यूवी विजिबल स्पेक्ट्रोफोटोमीटर, और जो लॉ इसमें फॉलो होता है वो है बियर लैम्बर्ट्स लॉ। ठीक है, तो जब कलर के development depending upon the intensity of the colour developed, we generally give the number कि this much amount of analyte is present, कि जितना ज्यादा आयरन होगा पानी में उतना इंटेंस कलर वहाँ डेवलप होगा। और उस कलर को आप क्या कर रहे हैं, एक पर्टिकुलर वेवलेंथ पे एब्जॉर्ब, वो लाइट की एक सोर्स होता है यूवी में। अब देखिए ये अलग क्लास हो जाएगी, फिर मैं उतनी डेप्थ में नहीं जाऊँगा कि उस इंस्ट्रूमेंट का बेसिक बताइए, यूवी का, आईसीपीएमएस का, डबल एस का, फ्लेम फोटोमीटर का, ये इसको हम कहते हैं इंस्ट्रूमेंटेशन। अगर हम इसमें जाएँगे ये एक एक क्लास चली जाएगी, it's a vast topic. So आप सबसे पहले तो एक रेफरेंस नोट करिए। अभी एक बुक है एपीएचए, नाम सुना है? नहीं सुना?
Yes sir.
सुना है?
जी।
अमेरिकन पब्लिक हेल्थ एसोसिएशन सुना है?
जी सर।
वो बुक का नाम नहीं है, बुक का नाम है standard methods for For examination of water and waste water, twenty second edition.
standard methods.
और उसमें ये एपीएचए हम लोग बोल देते हैं जनरल टर्म में, ये इसको हम कहते हैं बाइबिल ऑफ वाटर, है ना। अगर ये बुक आपको बाईस पच्चीस हजार रुपए की किताब है, लाइब्रेरी में होगी, आपके इंस्टीट्यूट की लाइब्रेरी में होगी, आप अगर इस बुक को रेफर करें, there are various things what you will get out there, है ना, वेरियस मेथड, उसमें पेस्टिसाइड, पीएच, पीसीबी सब है। आप कभी डेप्थ में कभी मुझे टाइम मिले तो मैं आपको उसको समझाऊं कि भाई लैब में, इन्वायरमेंटल लैब में काम कैसे करना है, because environmental lab में एमएसडीएस का नाम आपने सुना है, MSDS, material safety data sheet, ये नाम सुना है?
नहीं सर।
अब लिख लीजिए, कभी भी कोई भी रिएजेंट, कोई भी केमिकल हैंडल करें, उसका एमएसडीएस मांगिए। एमएसडीएस मतलब material safety data sheet. For example, आप एसिड को हैंडल करने वाले एचसीएल की बॉटल को, आपको नहीं पता है कि वो बॉटल में क्या, उस पर लिखा है HCL. Material safety data sheet HCL की बॉटल की आती है, मटेरियल सेफ्टी डेटा शीट हर एक रिएजेंट, हर एक केमिकल की आती है, टोलीन की, बेंजीन की, क्लोरोफॉर्म की, एसिड की, कहाँ है वो डेटा शीट? क्योंकि जब तक मैं उसको पढ़ूँगा नहीं, मैं उस बॉटल को टच नहीं करूँगा, क्योंकि उसमें लिखा होगा you need to wear goggles, you need to open this.
वही यार कर रहे हैं।
Hello.
हेलो,
हाँ सर, कंटिन्यू कंटिन्यू।
हाँ ये बीच में किसने कुछ पूछना था क्या बीच?
नहीं नहीं नहीं।
तो we need to have these data sheets and we need to have PPEs, personal protective equipment. अगर आपकी लैब है वहाँ पे दोनों चीजें मौजूद होनी चाहिए, पीपीईज होने चाहिए, goggles, coat, mask, and because suppose if you are handling, अगर आपको किसी ने आपको दे दिया एमोनिया की बोतल और महीना है मई का और आपने खोल दी, रेफ्रिजरेटर में बोतल नहीं रखी थी, there will be a bump, आपकी आँखों पे फ्यूम्स, टॉक्सिक फ्यूम्स जा सकती हैं, क्योंकि एमोनिया हमेशा रेफ्रिजरेटर में रखना है। तो उसकी डेटा शीट पे लिखा होगा, अगर उसकी शीट आप पढ़ेंगे ना मटेरियल सेफ्टी, वहाँ लिखा होगा। तो इन्वायरमेंटल लैब में जब भी एंटर करें बिना पीपीईज के, और जो भी रिएजेंट सॉफ्टवेयर है, जितने भी आपके रिएजेंट्स हैं और आपके एसिड्स हैं, we need to have MSDS in place. तो कलोरीमेट्रिक्स हम समझ गए, कलोरीमेट्रिक क्या है, यूवी विजिबल स्पेक्ट्रोफोटोमीटर पे जो भी एनालिसिस आप करने जाएँगे जहाँ कलर डेवलप किया। नेक्स्ट है वॉल्यूमेट्रिक। वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क जब आप यूज करते हैं, जब भी आप स्टैंडर्ड्स बनाते हैं, आप कहते हैं टेन एम एल का वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क, पचास एम एल का, सौ एम एल का। जब भी आप प्राइमरी स्टैंडर्ड रिएजेंट्स बनाते हैं, आप कहते हैं ना वन लीटर का वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क है सर, टू लीटर का, तो जो भी एनालिसिस, क्योंकि वॉल्यूमेट्रिक और कलोरीमेट्रिक साथ बाय साथ चल रही है। आप सबसे पहले तो वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क में रिएजेंट बनाते हैं, फिर वहाँ से सीरियल डाइल्यूशन करते हैं और अपने स्टैंडर्ड्स बना के मशीन को कैलिब्रेट करते हैं। तो जब हम वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क का यूज करेंगे, हम कहेंगे ये वॉल्यूमेट्रिक Analysis है। तो जनरली टाइट्रीमेट्रिक, कलोरीमेट्रिक और वॉल्यूमेट्रिक हैंड इन हैंड चलते हैं, और उस लैब को हम कहते हैं wet chemical lab, wet chemical lab, ठीक है। तो इन्वायरमेंटल लेबोरेटरी अगर एक बड़ा सा टर्म है, जैसे इंडिया, ऐसे इन्वायरमेंटल लेबोरेटरी है। अब इंडिया के अंदर स्टेट्स हैं, उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर, पंजाब, हरियाणा, आंध्र प्रदेश, ऐसे ही इन्वायरमेंटल लैब के अंदर wet chemical lab, trace organic lab, metal lab, biological lab, microbiological lab, instrumentation lab. यानी जब पानी का सैंपल अगर टेस्ट करना है तो डिफरेंट डिफरेंट डिवीजन्स में बट जाएगा। सेम पानी सबसे पहले वेट केमिकल लैब में जाएगा जहाँ पे केवल टाइट्रेशंस होंगी वो, और वही सेम पानी का सैंपल अब जाएगा ट्रेस ऑर्गेनिक लैब में जहाँ पेस्टिसाइड, पीएच और पीसीबी का टेस्ट होगा। सेम पानी का सैंपल जाएगा मेटल लैब जहाँ पे मेटल का Analysis होगा। सेम पानी का सैंपल जाएगा बायोलॉजिकल लैब में जहाँ ई कोलाई और एमपीएन कोलीफॉर्म का टेस्ट होगा। सेम पानी का सैंपल जाएगा सर्टिफाइड टेस्टर के बाद, जब ये सारा रिजल्ट देख के वो बताएगा पानी का टेस्ट अडर क्या है। यानी एक ही सैंपल को छह भाग में आपने बांटा, बाहर लिखा है इन्वायरमेंटल लैब और उसी इन्वायरमेंटल लैब के अंदर trace organic lab, metal lab, wet chemical lab, microbiological lab. So there are four labs.
ये है सिस्टम। अगर कभी आप देखना चाहें so a field trip can be arranged for all of you so that you can go and personally see कि ये पेप्सी की जो कंपनी है वहाँ की वाटर लैब होती कैसे है, या जितनी भी हमारी फार्मास्यूटिकल कंपनीज है, जो कंपनीज इंजेक्शंस बना रही हैं उनको भी साफ पानी की जरूरत है। जो बॉयलर, जो आपकी पेंट इंडस्ट्रीज हैं, सीमेंट इंडस्ट्रीज हैं, आपकी बॉयलर जहाँ पे यूज हो रहे हैं, कूलिंग टावर जहाँ लगे हुए हैं, हर एक इंडस्ट्री में है कूलिंग टावर तो हर जगह है। आपकी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज में वाटर की लैब है, पेंट बेवरेजेस, बेवरेजेस इंडस्ट्री में वाटर की लैब है, कोका कोला के प्लांट में जाओ, पेप्सी में जाओ, वाटर लैब को आप ऑब्जर्व करें, तब आप देखेंगे यही तो बातें सर उस दिन बता रहे थे, यही लैब्स हैं और इनकी ये कंडीशंस मॉनिटर होती है। So then you can understand, अच्छा ऐसे सिस्टम चलता है। तो वॉल्यूमेट्रिक हो गया। टर्बिडिटी मैट्रिक, टर्बिडिटी Analysis हम करते हैं नेफ्लोमीटर से, सुना होगा आपने, टर्बिडिटी मीटर कहते हैं इसको। इसका यूनिट है नेफ्लोमेट्रिक टर्बिडिटी यूनिट, एनटीयू, या पहले की किताबों में लिखा होता था जैक्सन टर्बिड, जेटीयू। तो टर्बिडिटी Analysis भी करते हैं, पानी कितना टर्बिड है। जनरली ये टेस्ट साफ पानी में कम किया जाता है, वेस्ट वाटर में जनरली ज्यादा होता है टर्बिडिटी। और साफ पानी में जो लिमिट है वो है 0.1 एनटीयू। अगर ड्रिंकिंग वाटर 1 से 5, मतलब आप ये समझ जाइए अगर पानी मटमैला होगा ना, वो पानी फेल हो जाएगा। अगर मट में, जैसे आप कहते हैं सर बोर चलाया है, पानी बड़ी मिट्टी आ रही है, तो जब आपने पानी को देखा ऊपर आँख से और आपने उसको नेस्लर ट्यूब में जनरली देखते हैं, नेस्लर, वो टेस्ट ट्यूब अलग है, नेस्लर ट्यूब्स अलग है। कभी लैब में मौका मिले तो आपको दिखाएँ, देखो बेटा ये नेस्लर ट्यूब है, ये टेस्ट ट्यूब है। नेस्लर ट्यूब में जब आप पानी को चेक करेंगे आपको पता लग जाएगा पानी कितना मटमैला है, यूजिंग वेरियस स्टैंडर्ड्स। जैसे कलर के Analysis की अगर हम बात करें, कलर का जो स्टैंडर्ड है वो कोबाल्टस क्लोराइड और पोटेशियम हेक्साक्लोरोप्लेटिनेट है। पता है कितने का? ये पचास हजार रुपए का रिएजेंट है। इससे हम कलर का विजुअल कंपैरिजन करते हैं। तो generally we use Nessler tubes to do this, but generally I am not going, वो कलर के लिए था, कलर को हम कहते हैं विजुअल कंपैरिजन टेस्ट। लेकिन टर्बिडिटी मेट्रिक में we use turbidity metre, और टर्बिडिटी मीटर से हम देखते हैं पानी की टर्बिडिटी कितनी है। Generally we do this test for the analysis of waste water. साफ पानी में जो लिमिट है वो है 0.1 एनटीयू, और जनरली 0.1 एनटीयू के नीचे ही आता है जो रिजल्ट है। अगर हमने तो काफी काम इस पे किया है। अब आ जाइए नीचे, कौन से टूल यूज हो रहे हैं पानी के Analysis में। PH meter we all know, conductivity meter, TDS meter, जो टोटल डिसॉल्व सॉलिड मैंने आपको कहा था ग्रेविमेट्री से, एग्जैक्ट मेथड ग्रेविमेट्री है, लेकिन हम करते क्या है, टीडीएस मीटर ले आते हैं, वो प्रोब को डिप करते हैं और पानी का टीडीएस सीधे बता देते हैं कि इसमें 240 मिलीग्राम पर लीटर।
The unit is 240 milligram per litre total dissolve solid है। तो आपने वहाँ पूछा भाई which method you have done it by gravimetry और बाय टीडीएस मीटर? आपने कहा TDS meter. So TDS meter is an approximation depending upon the conductivity that machine has given you that number. That is not exact. Exact करना है तो बीकर में पानी ले लो, 100 एम एल हॉट प्लेट पर रख दो, पानी को इवेपोरेट कराओ, 105 डिग्री टेम्परेचर सेट कर दो हॉट प्लेट का, 105 डिग्री पे बीकर रख दो 100 एम एल पानी भर के, और वो पानी भाप बन के उड़ने दो। जब पूरा पानी उड़ जाएगा तुम्हें व्हाइट कलर की डिपोजिशन उस बीकर में दिखेगी। ये आप कभी करके देख भी लीजिएगा लैब में। तो आप कहेंगे अच्छा इस, अगर डिपेंडिंग अपॉन द कंटेंट कितना व्हाइट क्रस्टेशन जमा हुआ है बीकर में, आप बता देंगे इसमें टीडीएस ज्यादा है या टीडीएस कम है। ये एम्प्टी वेट ले लिया बीकर का, बीकर का एम्प्टी वेट ले लो, ठीक है, आपने बोला 48 ग्राम। अब पानी डाल दो 100 एम एल और 105 डिग्री पे हॉट प्लेट पे उसको एवेपोरेट करा दो। फिर जब पूरा पानी भाप बन के उड़ गया, अब बीकर में व्हाइट डिपोजिशन हुआ, अब वेट ले लो, कितना अंतर आया, कितना वेट डिफरेंस आया, वो वेट डिफरेंस डिवाइडेड बाय कितने पानी से आया, आपने बोला 100 एम एल लिया था, into ten to the power six, तो इतना मिलीग्राम पर लीटर टीडीएस है। ये है तरीका एग्जैक्ट। सो ये हमारे कुछ टूल्स हैं जो हम यूज करते हैं, pH meter, conductivity meter, TDS meter, UV visible spectrophotometer, ion meter with ion selective electrode. और ये आयन सिलेक्टिव इलेक्ट्रोड में कौन सा है? फ्लोराइड, फ्लोराइड का इलेक्ट्रोड है, नाइट्रेट का है, क्लोराइड का है, साइनाइड का है। Flame photometer is use for analysis of sodium, potassium, lithium and barium. Flame photometer generally sodium, potassium और लिथियम के एनालिसिस के लिए हम यूज करते हैं। और अब ये कुछ ब-, बड़े टूल्स हैं। I am sure you have heard this name, atomic absorption spectrophotometer, double S, then ICP OES, ICP MS and GCMS. ये नाम सुने हैं आपने? ये नाम सुने हैं? ICP OES, ICP MS,
Sir.
नहीं सर।
जिसने सुना है वो जरा मुझे बता दे फुल फॉर्म।
तो सर।
कोई बच्चा कह रहा था हाँ मैंने सुना है, जरा बताइए।
Sir, GC GC is a gas chromatography
hmm, तो GCMS क्या मतलब हुआ?
and uh,
मशीन तो एक है ना, ये अलग है?
sir complete तो नहीं पता।
हम्म, आईसीपीएमएस नहीं पता, आईसीपीओईएस नहीं, और डबल एस ये भी नहीं, ठीक है
सर नहीं नहीं।
डबल एस तो सुना है सर।
ना? हम्म,
Sir atomic absorption spectrometer.
सुना देखा है।
है, सुना एटॉमिक एब्जॉर्प्शन क्या करता है?
मेटल्स का।
मेटल्स का एनालिसिस करता है।
एनालिसिस
कौन से मोड में? ग्रेफिट मोड, फ्लेम मोड, ये इतना दे।
तीनों अलग अलग होते हैं सर अलग अलग पैरामीटर अलग अलग उसमें होता है ना। फ्लेम में तो बेसिक हो गए निकल कॉपर वगैरह।
हाँ ठीक है। हाँ हाँ यस यस
ग्रेफ फर्नेस में आ, वो
ये ये हाँ फ्लेम मोड है। ग्रेफिट फर्नेस में जाएँगे अगर अगर हमें पीपीबी लेवल में जाना है, गोल्ड का एनालिसिस करना है, पीपीएम तक ठीक है।
मरकरी पीपीबी लेवल में जी।
आप कहाँ से हैं? यहीं से हैं?
फ्लेम
उत्तराखंड से ही हैं?
मैं उत्तराखंड से sir pollution control board.
Pollution control board में है। तो वहाँ क्या कर रहे हैं आप?
जी।
एमएससी स्टूडेंट हैं क्या?
नहीं सर मैं यहाँ जॉब में हूँ।
अच्छा, डबल एस में सुन लीजिए, फ्लेम मोड है और एक है ग्रेफिट फर्नेस मोड। गोल्ड का एनालिसिस अगर हमने करना है, पीपीबी मोड में जाना है, तब हम ये यूज करते हैं। अभी आज की जो डिमांड है लेटेस्ट, आज की अगर मैं बात करूं, आईसीपीएमएस, अब आईसीपीएमएस के नीचे वो depending upon the fund we procure, but आज के करंट सिनेरियो में हमें आईसीपीएमएस प्रोक्योर करना चाहिए। अब मैं बताता हूं धीरे, क्योंकि देखिए बड़े इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है और पानी के एनालिसिस, यहाँ तो आप पानी सीख रहे हैं, यही टूल्स हवा के एनालिसिस में भी यूज हो जाएंगे, यही टूल्स सॉइल के एनालिसिस में भी यूज हो जाएंगे, यही टूल्स फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज, यही टूल्स फूड इंडस्ट्री, यही टूल्स एनवायरमेंटल, बिकॉज ये हरफन मौला टूल्स है, डिपेंड करेगा आपके ऊपर कहाँ आपने यूज करना है। तो अगर आपने इंस्ट्रूमेंटेशन पे अच्छी पकड़ है आपकी, 12 लाख 15 लाख 20 लाख रुपए कहीं नहीं गए साल के। ये जितनी भी फार्मास्यूटिकल कंपनीज हैं, रैनबैक्सी, डॉक्टर रेड्डीज लैब, ये क्या कर रहे हैं वहां पे? ये जो, जो ये मशीन को हैंडल करते हैं, दे आर ऑल साइंटिस्ट। और 5 साल 7 साल इस मशीन पे काम करने के बाद आज वो डेढ़ डेढ़ लाख रुपए उनकी सैलरी है, because they know how to generate the data and how to give the results. PhD अगर किसी ने कर ली और 4-5 साल एक्सपीरियंस ले लिया मशीन पे, so I don't think there is dearth of job. आज हम लोग जॉब की किल्लत सुनते रहते हैं, मुझे क्या लगता है कि काबिलियत तो है नहीं, मतलब जो डिमांड है हमने वो बढ़ा ही नहीं है, सिस्टम में वो चीज ही नहीं है, और हम बार बार सिस्टम को ब्लेम करते हैं और हम ही लोग सिस्टम को बनाते हैं। So why not to change and make a revamp? क्योंकि आप जो स्टूडेंट्स हैं, you are the youth, you have the power, so please be vocal. हमें ये चाहिए, ये चाहिए, वी हैव टू डिमांड, है ना। अब ये टूल्स के बारे में सुन लीजिए और यहीं से मैं आईसीपी जो है लिख लीजिए, कॉपी में लिखिए, इंडक्टिवली कपल्ड प्लाज्मा। किसी का माइक अनम्यूट में चला गया, please mute, there is some background noise which is coming. भाई कोई म्यूट कर लें, किसी का अनम्यूट हो गया। लिखिए inductively coupled, Ali Mohammad please mute yourself.
ICP OES inductively coupled plasma, inductively coupled plasma optical emission spectrometer. ये डबल ए एस से एक स्टेप ऊपर का इंस्ट्रूमेंट है। It is an analytical tool which is use for metal analysis. Periodic table में जितने भी एलिमेंट्स हैं, अब लेंथनम जो लेंथेनाइड्स को आप एक्टिनाइड्स छोड़ दीजिए सब रेडियो एक्टिव है। लेंथेनाइड की अगर बात करें उसको हम कहते हैं रेयर अर्थ एलिमेंट्स। सीरियम के बाद जो 58 से 71 चल रहा है, सॉरी लेंथनम से पीरियोडिक टेबल से ये पीरियोडिक टेबल में जितने भी एलिमेंट है except few, all those elements can be analysed by ICP OES. और आईसीपी ओईएस में जो एनालिसिस होता है उसको हम कहते हैं एक साथ एक साथ, in a one single go you can program, you can you can make a program in this particular ICP OES and you can analyze 40 elements or 50 elements depending upon the need. Double S में होता क्या है, वन एलिमेंट चलता है पहले, उसके लैंप्स होते हैं, there are lamp, जैसे कॉपर का एनालिसिस हो रहा है तो कॉपर का लैंप लगेगा और 100 सैंपल कॉपर के निकल गए। अब टेक्निक एडवांस कर दी, अब वो कहते हैं कि एक साथ पाँच एलिमेंट आप कर लीजिए, वो सबके लैंप्स लगे। आईसीपी में क्या है, पानी का सैंपल लगाया, प्रोग्राम बना दिया, 40 एलिमेंट का एनालिसिस करना है, एक ही सैंपल में 40 एलिमेंट का रिजल्ट आ गया कंप्यूटर के ऊपर। वो है inductively coupled plasma optical emission spectrometer. और इसी ओईएस को कई लोग एटॉमिक एमिशन स्पेक्ट्रोमीटर कहते हैं। दोनों एक ही हैं, आईसीपी ओईएस कह लो चाहे आईसीपी एईएस कह लो, ऑप्टिकल एमिशन और एटॉमिक एमिशन। यहाँ पे कौन सी टेक्निक है भाई, यहाँ पे एमिशन स्पेक्ट्रोस्कोपी है। ये डबल एस से कैसे अलग हो गया सर? डबल एस तो एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रोस्कोपी था, यूवी भी एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रोस्कोपी था, ये एमिशन स्पेक्ट्रोस्कोपी है। ICP AES multi elemental analysis, fast analysis करता है, डबल एस से ऊपर है। ये 38 से 40 लाख रुपए में आता है और डबल एस 18 से 20 लाख में आपको फ्लेम मोड मिल जाएगा। और आईसीपी एमएस जो है inductively coupled plasma mass spectrometer, यहाँ पे डिटेक्टर्स हैं। ये जो बाद का नाम मैं बोल रहा हूं ICP MS, this is the detector, यानी मास के बेस पे एनालिसिस करना, एमिशन के बेस पे एनालिसिस होना। ये कौन सी टेक्निक यूज हुई है उस इंस्ट्रूमेंट को वो नाम दिए गए। एटॉमिक एब्जॉर्प्शन, यहाँ पे एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रोस्कोपी फॉलो हो रही है। ICP MS depending upon the mass of the ion, M by Z ratio mass of the ion के बेस पे एनालिसिस हुआ। एमएस में भी मेटल का एनालिसिस होता है, कैडमियम, कॉपर, लेड, आयरन, यही चीज एमएस भी करता है, जो चीज ओईएस कर रहा था। लेकिन ओईएस में टेक्निक थी एमिशन, यहाँ पे है मास। और एमएस में आप चले जाएँगे पीपीबी लेवल तक, ये उससे भी एडवांस टेक्निक है। तो ये मशीन आती है सत्तर लाख की, और इसका इंफ्रास्ट्रक्चर प्री रिक्विजिट बना के करोड़ रुपए की पड़ती है, एक करोड़ रुपए में एमएस लगेगा, और चलाने का खर्चा अलग, और जो इसका एक्सपर्ट होगा उसकी सैलरी अलग। आईसीपी ओईएस आ गया चालीस लाख में, ये आ रहा है एक करोड़ में, और डबल एस आ गया बीस लाख में। So depending upon the fund we can decide कि मेरे पास तो पच्चीस ही लाख है, मैं डबल एस ले लेता हूँ, फिर बाकी अपना काम देखते हैं आगे जितना काम करेंगे। जीसीएमएस से सारे ऑर्गेनिक Analysis होते हैं, मेटल Analysis होता है इन सबसे, ICP OES, ICP MS, double S, depending upon the need. ये तीनों मशीन से केवल मेटल Analysis ही होता है। अब डिपेंडिंग अपॉन the need आपने कोई एक ले ली, लेकिन अगर मुझे पेस्टिसाइड का Analysis करना है, पीएएच का करना है, पीसीबी का करना है, वॉलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड का करना है, मतलब all the organic analysis need to be done by GC. अब जीसी एक मशीन है, अब उसका डिटेक्टर कौन सा है, तो यहाँ डिटेक्टर है मास, अगेन जीसीएमएस, यानी वो पेस्टिसाइड जो है या वो पीएच है उसके मास के बेस पे Analysis हो रहा है कि उसके एनालाइट जो आपने डाइजेस्ट किया है सैंपल, पर्टिकुलर एनालाइट का मास कितना है, उसके मास के बेस पे वो बता रहा है इसमें इतना पीपीबी है, इसमें इतना पीपीएम है, इसमें इतना पीपीटी है, depending upon this. So GCMS, अब एक चीज और आ गई जीसीएमएस एमएस, है ना, दो मास लगे हैं उसमें, दो डिटेक्टर हैं। तो जीसी भी तीन प्रकार के हैं, कोई कहता है जीसीएफआईडी यानी फ्लेम आयोनाइजेशन डिटेक्टर, कोई कहता है GC ECD electron capture detector, कोई कहता है GCNPD nitrogen phosphorus detector, कोई कहता है GCMS mass spectrometer. So gas chromatograph is the common technique. वहाँ सेपरेशन हो गया, आपने बोला था ना गैस क्रोमेटोग्राफी, क्रोमेटोग्राफी से आपने सेपरेट किया। अब जो सेपरेट हुआ एनालाइट उसका Analysis मास के बेस पे या इलेक्ट्रॉन कैप्चर डिटेक्शन टेक्निक पे या नाइट्रोजन फॉस्फोरस डिटेक्टर टेक्निक पे। तो जितने भी ऑर्गेनिक Analysis है, ब्रीफ में समझने के लिए pesticide, volatiles, volatile organic compound, pesticide, pH, PCB, GC पे जाता है। अब जीसी में डिपेंड करेगा कौन सा डिटेक्टर आपके पास है, मास है, ईसीडी है, एफआईडी है, अलग है, लेकिन वो जीसी है। मेटल के Analysis इन तीनों पे हो सकता है। इवन यूवी भी आप यूज कर सकते हो आयरन के लिए, यूवी भी आठ दस लाख रुपए में आ जाता है, साढ़े पांच लाख से शुरू है, depending upon the technique you can go up to fourteen lakhs. So UV पे भी आप कुछ मेटल्स निकाल सकते हैं, ठीक है। और केटायन और एनॉयन का Analysis अगर करना है, जैसे carbonate, bicarbonate, fluoride, nitrate, chloride, सब केटायन एनायन है, इसके लिए हम यूज करते हैं आयन क्रोमेटोग्राफ, आईसी।
Ion chromatograph IC. और सपोज मेरे पास पैसा नहीं है, मैंने किताब ही पढ़ी, आप कहेंगे हमारे पास फंड ही नहीं है, तो ये मैं एनालिसिस नहीं कर पाऊँगा। बिल्कुल कर पाएँगे। क्लासिकल केमिस्ट्री स्ट्रॉन्ग किया, अब मैंने फ्लोराइड नाइट्रेट यूवी से निकाला, कैल्शियम मैग्नीशियम टाइट्रेशन करके निकाला, क्लोराइड भी टाइट्रेशन करके निकाला, ठीक है, सोडियम पोटेशियम फ्लेम फोटोमीटर से निकाला which is sixty thousand only. और अगर मेरे पास 12 लाख नहीं है तो मैं आयन मीटर से अपना काम निकालूँगा। It depends upon the person that we can use alternate techniques because he has calibrated those tool. So generally analysis of water में ये सारे टूल यूज हो रहे हैं। अब आप देख लीजिए वही जो मैं एपीएचए आपसे पूछ रहा था, ट्वेंटी सेकेंड एडिशन 2012, ये जितने भी मेथड्स हैं, temperature, pH, electrical, TDS, total hardness, यहाँ पे देखो इनको एक्सप्रेस हम करते हैं एज कैल्शियम कार्बोनेट। इसको आप किसी और फॉर्म में भी एक्सप्रेस कर सकते हैं, ये कैलकुलेशन का पार्ट है, ठीक है। Calcium, magnesium, sodium, potassium. What are the standard protocols which are being used, वो ये है जो हमने यहाँ नीचे लिखी है। ये कुछ फोटोग्राफ्स हैं, कुछ पिक्चर्स हैं about these tools. Those who are in pollution lab, they must have been working or they must have seen, and might be students who are with us, वो अपने अपने एमएससी लैब में देखी होंगी। कंडक्टिविटी मीटर, अब इसका टूल, अब इन देखो अगर एक एक मशीन पे चलोगे एक एक घंटा, अगर आप कहोगे सर आईसीपी एमएस करना है तो we can always extend, we do have less of time with us. Titrimetric, flame photometer. अच्छा ये इंपॉर्टेंट लिंक है, ये लिंक 312 पेज का डॉक्यूमेंट है, ये फॉरवर्ड कर दूँगा। सोर्स मैंने लिखा है, manual of methods of analysis of food, F double S A I. पानी को भी फूड कहा गया, तो F double A, F double S A I का मैनुअल है। इस मैनुअल का लिंक आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, मैनुअल से आप ये पूरा मैनुअल मिल जाएगा आपको। Food safety and standards authority of India का, F double S A I, food safety and standards authority of India, ministry of health and family welfare के अंदर आता है ये। ये पूरा मैनुअल है पानी का, इसको आप पढ़ सकते हैं, अपने रेफरेंस के लिए रख सकते हैं, ठीक है। Now we are coming on to that practical aspect. अब मुझे ये बताइए आपका मोलैलिटी नॉर्मेलिटी कंसेप्ट क्लियर है तो मैं इसको छोड़ के सीधे टाइट्रेशन पे चलूँगा और आज आपको पानी में हार्डनेस निकालना सिखाऊँगा, टोटल हार्डनेस, क्योंकि ये दो घंटे का काम है। आपको ब्रीफिंग तो कर दूँगा आज और कुछ असाइनमेंट्स आपको दे दूँगा, एक दो क्वेश्चन। अगर आप वो क्वेश्चन लिखना चाहते हैं तो पहले लिख लीजिए, या पहले सुनना चाहते हैं, it's up to you, मुझे बता दीजिए, क्योंकि डेढ़ घंटे हमारे पूरे हो गए हैं नॉन स्टॉप। आप क्या करना चाहते हैं?
क्वेश्चन दे दीजिए सर।
पहले क्वेश्चन दें, लिखिए, calculate, calculate the amount of hardness, calculate the amount of hardness
हाँ सर।
In the given water sample, calculate the amount of hardness in the given water sample for which the following observations were noted. For which the following observations were noted. ठीक है, बोले अब क्या ऑब्जर्वेशन नोट करी? ए, ए में लिखिए number of, uh, ML millilitre, ML of EDTA used 2.8 ml of EDTA used 2.8 ml, 2.8 ml। Strength, strength क्या है EDTA की? स्ट्रेंथ क्या है? 0.05 नॉर्मल, मतलब 0.05 नॉर्मल EDTA का जो ब्यूरेट में आपने रखा था उसका 2.8 ml consume हो गया है। पानी में जो हमने टाइट्रेशन आपने लिखा ना, हार्डनेस बाय टाइट्रेशन मेथड, तो हमने 2.8 ml ये ऑब्जर्वेशन नोट किया, जो एंड पॉइंट हमारा आ रहा है 2.8 ml EDTA consume हो गया और EDTA की स्ट्रेंथ थी 0.05 नॉर्मल। लिख लिया?
Yes sir.
Yes sir.
Amount of sample used, मतलब कितने सैंपल में 100 ml water sample, 100 ml water sample में 2.8 ml EDTA consume होता है एंड पॉइंट आने तक। 2.8 ml EDTA उस, और उसकी स्ट्रेंथ क्या थी EDTA की? 0.05 नॉर्मल का EDTA solution burette में भरा था। टाइट्रेशन हम कर रहे हैं, 100 ml पानी लिया था कोनिकल फ्लास्क में, सब रिएजेंट्स ऐड कर दिए, आंसर आया 2.8 ml में एंड पॉइंट आ गया। अब कैलकुलेट करिए हार्डनेस पानी में, what is the hardness, and express your result as, express your result as calcium carbonate, and express your result as calcium carbonate. मतलब you have to express hardness as calcium carbonate. जो टोटल हार्डनेस है, ये टोटल हार्डनेस, क्योंकि अभी हमने पानी को बॉइल नहीं किया है। ये क्वेश्चन समझे कि नहीं? अब मैं इसका सॉल्यूशन बताऊँगा। अभी क्वेश्चन समझ में आया?
सर रिपीट कर दीजिए एक बार।
100 ml पानी लिया जिस पानी में हार्डनेस की जाँच करनी है। You have taken 100 ml of sample, ठीक है। 100 ml sample में आपने रिएजेंट्स ऐड कर दिए, इंडिकेटर ऐड कर दिया और टाइट्रेशन किया EDTA से, और 2.8 ml में एंड पॉइंट आ गया। क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है हार्डनेस निकालिए, ये क्वेश्चन है। ये समझ में आ गया कि नहीं आ गया?
आ गया सर।
आ गया सर क्लियर है।
ये क्वेश्चन तो समझ गए ना, अभी आंसर छोड़िए, क्वेश्चन समझ में आ गया 2.8 ml अभी आपका है ना ईडीटीए टाइट्रेशन मेथड से हार्डनेस सीखना है हमें। तो 2.8 ml EDTA consume अगर होता है, जिसकी स्ट्रेंथ 0.05 नॉर्मल है, और 100 ml water sample में हम ये टेस्ट करते हैं 100 ml पानी लेते हैं, उसमें 2.8 ml EDTA consume होता है, जो कि 0.05 नॉर्मल स्ट्रेंथ का है तो हार्डनेस क्या होगी पानी में? वो पानी कितना हार्ड है, और इस रिज़ल्ट को एस कैल्शियम कार्बोनेट एक्सप्रेस करें, ये क्वेश्चन है। अब चलें आगे, क्वेश्चन क्लियर है?
Yes sir.
Should I move ahead? बोले तो हम आगे बढ़े, क्या करें, कुछ बोल नहीं रहे हैं आप लोग।
Yes sir yes.
Sir.
Okay sir, go ahead.
ठीक है, अब चलिए आगे। अब जो ईडीटीए है, यहाँ पे ईडीटीए लिखा है, जनरली केमिस्ट्री लैब में जब आप देखेंगे वहाँ पे होता है डाई सोडियम सॉल्ट ईडीटीए, लिख लीजिए डाई सोडियम सॉल्ट ईडीटीए। जब भी ये लिखना है तो ये बताना है कि ईडीटीए हार्डनेस में disodium salt, because there are two EDTA, one is pure EDTA, उसका मॉलिक्यूलर वेट डाइसोडियम सॉल्ट के मॉलिक्यूलर वेट से अलग है, ठीक है, याद रखिएगा। केमिस्ट्री लैब में या इन्वायरमेंटल लैब में जो भी ईडीटीए हम यूज करते हैं वो डाइसोडियम सॉल्ट होता है, और उसका मॉलिक्यूलर वेट प्योर ईडीटीए से अलग होता है। कहने का तात्पर्य, मॉलिक्यूलर वेट जब बदल गया है ना, डाइसोडियम सॉल्ट, यानी डाइसोडियम सॉल्ट ईडीटीए की मोलैरिटी और नॉर्मेलिटी सेम नहीं होगी, लेकिन प्योर ईडीटीए की मोलैरिटी और नॉर्मेलिटी सेम होगी, जैसे NaOH, क्योंकि एन फैक्टर वन है NaOH, one normal NaOH बनाना है या वन मोलर NaOH बनाना है, आपने 40 ग्राम ही डिसॉल्व करना है एक लीटर, ये तो क्लियर है। NaOH अगर मुझे बनाना है एक मोलर कह लो चाहे एक नॉर्मल कह लो, क्योंकि एन फैक्टर वन है और आपने बोला था equivalent weight is molecular weight by N factor, तो 40 बटे एक चालीस, तो 40 ही ग्राम डिसॉल्व करूँगी एक लीटर पानी में। So molarity normality same because N is one for NaOH, but for calcium chloride situation is different. अब ये जो ईडीटीए है, ईडीटीए की मोलैरिटी और नॉर्मेलिटी सेम नहीं होती। डाइसोडियम सॉल्ट ईडीटीए की मोलैरिटी और नॉर्मेलिटी सेम नहीं होगी, क्योंकि यहाँ पे एन फैक्टर दो है। तो जो भी मॉलिक्यूलर वेट है ईडीटीए का, अगर उसको आप दो से डिवाइड कर देंगे, क्योंकि number of electron loss are two, तो इक्विवेलेंट वेट आधा हो जाएगा।
ये बात समझे कि नहीं? और प्योर ईडीटीए का सेम होगा। ये क्वेश्चन पूछा जाता है वाइवा में, एमएससी वाइवा में जनरली एग्जामिनर पूछता है बेटा प्योर ईडीटीए और डाइसोडियम सॉल्ट में ये बताओ मोलैलिटी नॉर्मेलिटी ईडीटीए की सेम होगी? वो कहेंगे सर डाइसोडियम सॉल्ट ईडीटीए में नहीं होगी, क्योंकि प्योर ईडीटीए पानी में डिसॉल्व नहीं होता है, डाइसोडियम सॉल्ट ईडीटीए पानी में डिसॉल्व हो जाता है, इसीलिए डाइसोडियम सॉल्ट हम यूज करते हैं। तो डाइसोडियम सॉल्ट में तो एन फैक्टर टू है सर, तो molecular weight divided by two करेंगे तब इक्विवेलेंट वेट आएगा, और नॉर्मेलिटी तो इक्विवेलेंट वेट से बनती है ना, मोलैलिटी बनती है मॉलिक्यूलर वेट से। तो ईडीटीए की यहाँ पे अगर मैंने आपको लिखवाया पॉइंट जीरो फाइव नॉर्मल ईडीटीए, तो इस, ये अलग स्ट्रेंथ का बना होगा। अगर यही लिखवा देता पॉइंट जीरो फाइव मोलर ईडीटीए तो ये अलग हो गया, क्योंकि molar, molarity is always multiplied by molecular weight and normality is always multiplied by equivalent weight. ये तो बेसिक याद कर लीजिए। अब आ जाइए टाइट्रेशन में, अब सिखा देता हूँ इसको कैलकुलेट कैसे करना है। हमारी जो टाइट्रेशन है वो है कॉम्प्लेक्सोमेट्रिक टाइट्रेशन, पहले लिखवाया भी था। करते क्या है, जो भी पानी है हम टोटल हार्डनेस निकालते हैं। अगर आप पानी को बॉईल करके सेम मेथड करेंगे तब वो हो जाएगी परमानेंट। पानी को बॉईल नहीं किया, यही टाइट्रेशन कर रहा है, ये है टोटल। और पानी को बॉईल करके सेम टाइट्रेशन करेंगे, वो हार्डनेस जो आएगी वो होगी permanent. Total minus permanent will give you temporary. Temporary hardness हम निकालते ही नहीं, हम निकालते हैं टोटल। डायरेक्ट पानी ले लिया कहीं भी, नदी का, आपके टैप वाटर का, एनी वाटर you give, आपने बॉईल नहीं किया, हंड्रेड एम एल वाटर आपने लिया। And now the basic thing is this, इस टाइट्रेशन को हम कहते हैं कॉम्प्लेक्सोमेट्रिक। अब कॉम्प्लेक्सोमेट्रिक टाइट्रेशन है तो इसमें कॉम्प्लेक्स बनेगा। अब बताता हूँ क्या होता है। इसमें हम इस पानी के पीएच को बढ़ाते हैं, we increase this pH by adding a buffer solution. अब जो हम बफर इसमें ऐड करते हैं, लिख लीजिए, buffer solution is added into the water sample to increase its pH, और वो बफर है ammoniacal buffer. We add ammoniacal buffer. अब वो बना कैसे? एमोनिकल बफर बनता है NH4Cl plus ammonia solution. तो या तो आप बफर बना लें, अगर नहीं है तो ऐड अ पिंच लिखिए, take 100 ml of sample, add a pinch of NH4Cl ammonium chloride plus few ml of ammonia solution and shake this in the conical flask. तो इससे क्या किया आपने, पीएच इंक्रीज कर दिया। पीएच स्ट्रिप डाल दीजिए। पर्पज है पीएच को हमें 10 करना है। क्यों 10 करना है? क्योंकि यहाँ पे जो इंडिकेटर हम यूज करेंगे, the indicator which is being used in complexometric titration is EBT, E for elephant, B for Bombay, T for Trivandrum, EBT indicator.
we are using. ये ईबीटी इंडिकेटर जब आप इस पानी के सैंपल में ऐड करेंगे, जिसमें हमने बफर डाल दिया, बफर क्या डाला, NH4Cl और अमोनिया सॉल्यूशन ऐड किया, पीएच को इंक्रीज कर दिया और ईबीटी इंडिकेटर ऐड किया। We have, we sprinkled few grains, we will sprinkle few grains of EBT, eriochrome black T, wine red colour आ जाएगा, वाइन रेड। ये कलर क्यों आया? Because there is a complex formation between calcium and magnesium ion. जो पानी में कैल्शियम मैग्नीशियम आयन थे उन्होंने कॉम्प्लेक्स बनाया ईबीटी के साथ, और ये कॉम्प्लेक्स बनता है एक पर्टिकुलर पीएच के ऊपर, और वो पीएच था 10। उस पीएच को अचीव करने के लिए आपने बफर डाला। क्वेश्चन आएगा, सर अगर बफर ऐड नहीं करेंगे और पानी में सीधे ईबीटी ऐड कर दें तो क्या हो जाएगा? क्वेश्चन आएगा, हम, हम बफर ऐड, हम पीएच ना बढ़ाएँ तो होगा क्या? You will be getting different shades, क्योंकि ईबीटी जो है वो वाइन रेड कलर पीएच 10 पे वाइन रेड का वाइन रेड रंग पीएच नंबर 10 पे दिखता है। अगर आपने पीएच नहीं बढ़ाया तो वाइन रेड एग्जैक्टली दिखेगा नहीं, जब टाइट्रेशन करेंगे तो शार्प डिटेक्शन होगा नहीं, इसलिए बफर ऐड करके पीएच बढ़ाना है। तो आपने बफर ऐड किया, पीएच बढ़ाया, ईबीटी इंडिकेटर आपने स्प्रिंकल कर दिया, वाइन रेड कलर आ गया। अब टाइट्रेशन करना है ईडीटीए से। ईडीटीए है 0.05 मोलर का, लिख लीजिए 0.05 मोलर। क्वेश्चन में भी अभी नॉर्मल लिखा था कि मोलर लिखा था?
नॉर्मल सर।
मोलर कर दो, एम, एम कर दो, एम, एम मोलर।
नॉर्मल।
0.05 मोलर का ईडीटीए ब्यूरेट में भरा। अब आपने टाइट्रेशन शुरू किया, कब रुकना है? End point is blue, wine red colour आ गया था, टाइट्रेशन आप कर रहे हैं, टाइट्रेशन तो बड़ी करी होंगी, ब्लू कलर आते ही रुक जाइए। अब ब्लू कलर क्यों आ गया? जितना भी कैल्शियम और मैग्नीशियम किसके साथ कॉम्प्लेक्स बनाया था? ईबीटी के साथ, यानी पीएच नंबर 10 पे पानी में जो भी कैल्शियम मैग्नीशियम आयन थे उन्होंने कॉम्प्लेक्स बनाया ईबीटी के साथ, उसको हमने बोला ईबीटी मेटल आयन कॉम्प्लेक्स, ठीक है, जिसका रंग है वाइन रेड। जब आपने ईडीटीए से टाइट्रेशन किया तो ये कॉम्प्लेक्स कम स्टेबल होता है, ये कैल्शियम मैग्नीशियम आयन ईबीटी को लीव करेंगे और किसके साथ जुड़ जाएँगे? ईडीटीए के साथ, और क्या बनाएँगे? मेटल आयन ईडीटीए कॉम्प्लेक्स। होगा क्या? ईबीटी फ्री हो जाएगा, क्योंकि ईबीटी ने जब कॉम्प्लेक्स बनाया तब लाल रंग था, जैसे ईबीटी फ्री होगा रंग आ गया ब्लू। ब्लू किसका रंग है? फ्री ईबीटी का। वाइन रेड किसका रंग था? मेटल आयन ईबीटी कॉम्प्लेक्स का। तो ईडीटीए और मेटल आयन कॉम्प्लेक्स, ये दोनों के बीच में जो कॉम्प्लेक्स बना इसका रंग क्या है? It is colourless. तो वो वाइन रेड से blue, blue is free EBT.
तो वहीं पे आप रुक गए, आपको पता लग गया जितना कैल्शियम मैग्नीशियम स्केवेंज किया था ईबीटी ने, वो अब ईडीटीए ने अपने साथ जोड़ के बना लिया। मतलब क्यों बना लिया? Because equilibrium constant of EDTA is more. The complex what EDTA will form with calcium and magnesium is more stable than complex what has been formed with EBT. कहने का तात्पर्य, जब धोनी आ गए तो विराट कोहली को कप्तानी छोड़नी पड़ेगी, जब तक वो नहीं थे तो विराट कोहली के साथ टीम खेल रही थी। जैसे ही धोनी की एंट्री हुई सारी टीम धोनी के साथ जुड़ गई, विराट कोहली अकेले पड़ गए। तो अकेले पड़ गए, ईबीटी रंग हो गया नीला। जब कब हुआ? जब ईडीटीए आ गया पिक्चर में, क्योंकि इसका कॉम्प्लेक्स ज्यादा स्टेबल है। Is it clear? अब आपने अगर पीएच बढ़ाया और ईबीटी ऐड किया, सीधे ही रंग आ गया नीला, लाल हुआ ही नहीं, इसका मतलब हार्डनेस है ही नहीं, क्योंकि हार्डनेस पानी में कैल्शियम मैग्नीशियम आयंस की वजह से थी। और जब रंग लाल आ रहा था, वाइन रेड आ रहा था, जब वो कॉम्प्लेक्स बनाता था, और फ्री ईबीटी तो नीला ही होता है, और ये वाइन रेड और नीला किस पीएच पे होता है? 10 नंबर पे। तो हमने ऐड किया सर, रेड हुआ नहीं और सीधे नीला हो गया, तो सीधे एंड पॉइंट आ गया। सर अब, अब क्या करें, अब तो टाइट्रेशन करना नहीं है। हाँ बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि आप तो एंड पॉइंट पे डायरेक्ट आ गया, यानी हार्डनेस इज नॉट प्रेजेंट। एक लिमिट लिखी जाती है लेस देन 5 मिलीग्राम, मतलब it is not detectable, you are not titrating. तो हमने डिटेक्शन लिमिट निकाल रखी है, तो हमने सीधा बोल दिया hardness is less than 5 milligram, क्योंकि टाइट्रेशन हुई नहीं। तो ये है बेसिक कंसेप्ट। अब इसको कॉम्प्लेक्सोमेट्रिक क्यों कहते हैं? क्योंकि the colour change what is being taking place, wine red to blue जो कलर चेंज हो रहा है, it is because of the change in the complex at a fixed pH. ये जो कलर चेंज हुआ है ये किसके क्यों चेंज हुआ? कॉम्प्लेक्स चेंज हो गया। मेटल आयन ईबीटी से बन गया metal ion EDTA, so there is a change in the complex. So therefore this titration is known as complexometric, because the color change from wine red to blue, what we are seeing, it is because of the change in the complex, not because of the change in the pH. और पीएच को फिक्स किया था बफर ऐड करके। बफर क्यों ऐड किया? कोई पूछता बफर ना ऐड करें, हम बेसी ऐड कर दें सर, एमोनिया ऐड कर देते हैं, because we want to maintain the pH fix. क्यों फिक्स करना था 10? क्योंकि ईबीटी वाइन रेड से ब्लू जो शार्प कलर चेंज दे रहा है वो पीएच नंबर 10 पे दे रहा है। तो इसमें सारा जवाब आ गया, ये क्यों डाला, किसका कलर चेंज हुआ, कब हुआ। ये बेसिक कॉम्प्लेक्स और ये बेसिक केमिस्ट्री है ईडीटीए टाइट्रेशन की। ईडीटीए क्या है ये अब आप उसका स्ट्रक्चर पढ़ लीजिएगा किताब में। EDTA is a hexadentate ligand, it is a chelating agent, और ये केज लाइक स्ट्रक्चर बना लेता है, और जितने भी कैल्शियम मैग्नीशियम था पानी में उसको अपने साथ कॉम्प्लेक्स के फॉर्म में जोड़ लेगा, तो हमें ये पता लग जाएगा पानी में कितना कैल्शियम मैग्नीशियम, उसी की वजह से पानी हार्ड है। अब पानी हार्ड क्यों है, ये तो थ्योरी की बात हो गई कि कैल्शियम और मैग्नीशियम के कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट की वजह से पानी हार्ड होता है, क्लोराइड सल्फेट की वजह से हार्ड होता है। तो कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट कैल्शियम मैग्नीशियम आयन के ये कंट्रीब्यूट करते हैं टेम्परेरी हार्डनेस, और परमानेंट हार्डनेस कौन देता है? Chloride and sulphate of calcium and magnesium. अगर आप पानी को गर्म कर देंगे तो कार्बोनेट बाइकार्बोनेट खत्म हो जाएँगे, ठीक है। इसीलिए मैंने कहा यही चीज अगर पानी को गर्म करके आप निकालते तो हमें क्या मिलता? परमानेंट हार्डनेस, क्लोराइड सल्फेट रह जाते। अभी पानी को गर्म नहीं किया तो पानी में क्लोराइड भी था, सल्फेट भी था, कार्बोनेट भी था और बाइकार्बोनेट था। किसका? कैल्शियम और मैग्नीशियम आयन का। और वही कैल्शियम और मैग्नीशियम आयन को स्केवेंज करता है पहले ईबीटी और बाद में ईडीटी। और ये कलर चेंज जो हो रहा है ये ईबीटी का रंग है, तभी तो ये हमारा इंडिकेटर है। Is it clear hardness estimation by EDTA?
Yes sir, clear.
ये आ गया ना Clear, समझ में आ गया?
ओके।
तो अब कैलकुलेशन अब बताइए, अब तो कर लेंगे। अब वहाँ लिखिए आपको, अब आपने क्या निकालना है? टोटल हार्डनेस। कॉपी में लिखिए total hardness as C A C O three is equal to total hardness as C A C O three equals to, क्योंकि हमें hardness as calcium carbonate express करना है। इसको आप एज कैल्शियम भी कर सकते हैं। कल को कोई पूछे total hardness as calcium express करो, एज मैग्नीशियम एक्सप्रेस करो, वो भी हो सकती है। तो कैल्शियम कार्बोनेट में ही क्यों एक्सप्रेस करना है? क्वेश्चन वाइवा में पूछा जाता है, भाई total hardness as calcium carbonate ही क्यों? क्योंकि कैल्शियम कार्बोनेट का मॉलिकुलर वेट 100 है, याद करना आसान, 100 मॉलिकुलर वेट जोड़ लो, कैल्शियम 40, कार्बन 12, ऑक्सीजन 48, मॉलिकुलर वेट 100। तो किस लिए एक्सप्रेस कर रहे हैं भाई? क्योंकि molecular weight is 100, it is easy to remember molecular weight, ठीक है। दूसरा, calcium carbonate is not easily soluble in water, it precipitates out, therefore we express hardness generally as calcium carbonate. तो टोटल हार्डनेस ब्रैकेट में S C A C O three निकालना है। तो अब कर दीजिए कैलकुलेट। आप समझ गए, वो 2.8 एम एल जो आया था वो वाइन रेड से ब्लू रंग करने में आया था, 100 एम एल पानी का सैंपल था और 0.05 मोलर ईडीटीए की स्ट्रेंथ है। ईडीटीए की स्ट्रेंथ कितनी है? 0.05 मोलर। तब निकाल पाएँगे हार्डनेस, ये निकलेगी मिलीग्राम पर लीटर में। निकाल पाएँगे कि नहीं, या हम बताएँ? असाइनमेंट है ये, हार्डनेस पे बड़ी कैलकुलेशन आपने करी होगी। क्यों भाई, तो आवाज नहीं आ रही? नहीं क्लियर हुआ?
बता दीजिए सर।
हम्म अभिषेक। अभिषेक है?
Yes sir.
और कोई? कोई और बच्चा बताना चाहेगा?
Sir fourteen M G per litre.
ये मैंने कैलकुलेट नहीं किया, आप बताइए फॉर्मूला क्या किया?
सर जितना कंज्यूम किया two point eight into normality molarity point five
point zero five
जी पॉइंट ज़ीरो फाइव इंटू जो हंड्रेड कैल्शियम कार्बोनेट का मॉलिक्यूलर वेट था
हाँ। हम्म। हम्म।
डिवाइडेड बाय थाउज़ेंड किया।
नहीं हंड्रेड एमएल में निकाला ना आपने, पानी तो हंड्रेड एमएल था तो डिवाइडेड बाय हंड्रेड करेंगे। मैं बताऊँ?
जी।
लिखिए, ठीक चले आप। आप, आपने अप्रोच एकदम ठीक पकड़ी। लिखिए टोटल हार्डनेस ब्रैकेट में लिखिए C A C O three इसका फॉर्मूला क्या है? इसका फॉर्मूला है ml of EDTA consumed that was 2.8 ml into strength of EDTA it was given to us 0.05 molar. तो 2.8 मल्टीप्लाई 0.05 मल्टीप्लाई ये मोलर है तो किसका मॉलिक्यूलर वेट लेंगे? जिसमें एक्सप्रेस कर रहे हैं। किसमें एक्सप्रेस कर रहे हैं? कैल्शियम कार्बोनेट और मोलर है तो मॉलिक्यूलर वेट ले लेंगे यहाँ इंटू हंड्रेड ठीक है, क्योंकि मोलर था।
कैल्शियम कार्बोनेट का।
Is it clear
ठीक है सर।
अब इनटू डिवाइडेड बाय पहले आ जाइए डिवाइडेड बाय हंड्रेड एमएल में निकाला डिवाइडेड बाय हंड्रेड इंटू थाउज़ेंड ऊपर आएगा थाउज़ेंड क्योंकि मिलीग्राम पर लीटर में जाना है। तो कितना एमएल था? हंड्रेड तो हंड्रेड बटा थाउज़ेंड करेंगे थाउज़ेंड ऊपर चला जाएगा। तो हो क्या गया formula? 2.8 point eight into zero point zero five into hundred into thousand divided by hundred इतना मिलीग्राम पर लीटर। अब इसको कैलकुलेट कर लीजिए। ये बताइए कितना है?
वन फोर्टी हो जाएगा। वन फोर्टी हो जाएगा फिर ये।
140 मिलीग्राम पर लीटर है। आपने क्या इतना बताया था? Point one four
sir fourteen
fourteen नहीं होगा 140 होगा, क्योंकि टू हाँ हंड्रेड से करना और और ऊपर थाउज़ेंड चला जाएगा।
नहीं नहीं सर मैं थाउज़ेंड से डिवाइड कर दिया था। जी जी जी। जी।
अब जरा बदल दीजिए। अब मैं आपको कहता हूँ four M L EDTA consume हुआ है। Four M L EDTA question लिखिए असाइनमेंट लिखिए, four M L EDTA consume हुआ। और ईडीटीए की स्ट्रेंथ है zero point zero five normal, molar नहीं है। और अब एक्सप्रेस करिए एज कैल्शियम कार्बोनेट, अब निकालिए।
अरे नॉर्मल जो आपने बोला इसको पहले कन्वर्ट करना है ना मोलर में।
ना, इसको क्यों कन्वर्ट कर रहे हैं? तो स्ट्रेंथ हो गई ना, ये तो 0.05 नॉर्मल दे दिया ईडीटीए अब आपकी रिज़ल्ट बदल जाएगा ऊपर मतलब जो 2.8 ना किया वो 4 ml में एंड पॉइंट आ रहा है।
जी जी। फोर आएगा फोर इंटू स्ट्रेंथ हो गई ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव।
फोर फोर आ रहा है। तो अब अब नहीं, अब करेंगे four into zero point zero five. अब ये नॉर्मल था और किसमें एक्सप्रेस करना है?
जी जी।
कैल्शियम कार्बोनेट। तो नॉर्मेलिटी किसमें मल्टीप्लाई होती है?
कैल्शियम कार्बोनेट
इक्विवेलेंट वेट। तो जहाँ हंड्रेड किए थे अब यहाँ पचास कर देंगे।
पचास ही करना है। सर ये एक बार फिर से बताइए प्लीज़ ये पचास क्यों करना कैसे करना है?
हाँ अब पचास इसलिए करना है क्योंकि अब मैंने आपको दे दिया नॉर्मल, पहले दे रहा था मोलर।
जी मोलर यस सर।
तो molar is always multiplied by molecular weight.
हाँ मॉलिक्यूलर वेट
तो कैल्शियम तो कैल्शियम कार्बोनेट का मॉलिक्यूलर वेट हंड्रेड था तो Hundred था।
वो था hundred.
अब आपका नॉर्मल है तो कैल्शियम कार्बोनेट का इक्विवेलेंट वेट क्या है? कैल्शियम कार्बो कैल्शियम कार्बोनेट का मॉलिक्यूलर वेट हंड्रेड है, उसका
Fifty
Hundred equivalent fifty.
equivalent weight कितना कैल्शियम कार्बोनेट का? फिफ्टी।
fifty.
इसीलिए इसीलिए फिफ्टी कर रहे हैं क्योंकि नॉर्मल आ गया है।
Okay sir okay.
फिफ्टी कैसे हो गया?
Okay.
कैल्शियम कार्बोनेट में एन फैक्टर दो है, सौ मॉलिक्यूलर, सौ डिवाइडेड बाय एन, तो equivalent weight is fifty. Calcium carbonate का इक्विवेलेंट वेट कब यूज़ करेंगे?
Okay
जब हमें ईडीटीए नॉर्मल में दिया हुआ है तब, क्योंकि यहाँ इन्होंने हमें नॉर्मल दे दिया, तो normality is always multiplied by equivalent weight और molarity is always multiplied by molecular weight.
नॉर्मल में दिया हुआ अभी ओके। okay.
बस यहाँ 50 कर दिया into thousand divided by hundred. तो हार्डनेस तो बेटा वही रहनी है, हार्डनेस तो नहीं बदलेगी। बदल क्या सकता है एग्जामिनर?
जी जी।
एग्ज़ाम में देखो पानी में तो हार्डनेस जो है वो तो उतनी है, एग्जामिनर बदल क्या सकता है?
नहीं है।
आपका ईडीटीए की स्ट्रेंथ बदल देगा, मोलैलिटी और नॉर्मेलिटी बदलेगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
क्यों? क्योंकि जब मोलैलिटी बनाएगा तो उस जितना ईडीटीए का मॉलिक्यूलर वेट था उतना उसने एक लीटर में डिसॉल्व किया, यानी स्ट्रेंथ ज्यादा थी।
ज़्यादा थी।
जब नॉर्मेलिटी में ईडीटीए बना रहा है तो वो आधा वेट ले रहा होगा, क्योंकि ईडीटीए की नॉर्मेलिटी मोलैलिटी अगर उसने 10 ग्राम लिया होगा पांच ही ग्राम ले रहा होगा, तो क्योंकि नॉर्मेलिटी में बना रहा है तो पांच ग्राम लेगा, तो आपका अब एंड पॉइंट बढ़ जाएगा, क्योंकि अब ज्यादा ड्रॉप लेगा, क्योंकि पांच ही ग्राम लिया है ना, तो जो चीज तुम्हें पहले पांच एमएल में आती थी अब दस एमएल में एंड पॉइंट मिलेगा।
बिल्कुल। पाँच ही ग्राम लेगा। बिल्कुल सर।
लेकिन दस एमएल में मिलेगा तो उसके आधे में मल्टीप्लाई करोगे तो रिजल्ट दोनों में सेम आना है, चाहे मोलैलिटी करो चाहे नॉर्मेलिटी करो, लेकिन कैलकुलेशन बदलेगा, हार्डनेस नहीं बदलेगी। क्योंकि अगर तुम वहां point zero five into fifty करते थे और वहां करते हो point zero five into hundred, तो यहाँ दो और चार हो जाएगा, ईडीटीए का जो एंड पॉइंट है वो बदल जाएगा। समझे मेरी बात? नहीं,
जी जी जी।
बस ये है कंसेप्ट। अगर ये समझ गए तो आप आधी चीज मोलैलिटी नॉर्मेलिटी कंसेप्ट क्लियर हो गया, क्योंकि ईडीटीए अगर नॉर्मल है तो वो ज्यादा एमएल में एंड पॉइंट देगा, ईडीटीए मोलर है तो कम में देगा, तो वही नंबर बदलेगा, लेकिन एंड रिजल्ट तो सेम ही रहना है ना।
एंड हार्डनेस थोड़ी बदलेगी, तुम्हारा जो एंड पॉइंट आ रहा एग्ज़ाम में बच्चे को जैसे हमने बदल दिया, वो कहेगा सर जैसे एग्ज़ाम में चीटिंग करते हैं ना बच्चे, तुम्हारा एंड पॉइंट किसमें आया, बोलेगा मेरा छह में आ रहा है यार, वो कहेगा यार मेरा तो दस हो गया एंड पॉइंट ही, वो घबरा जाएगा, यार मेरा दस हो गया एंड पॉइंट नहीं इसका छह में ही आ गया, भैया बदलना रखा उसने स्ट्रेंथ, आंसर तो एक ही देगा तुम्हें, पानी का सैंपल, पानी का सैंपल अगर एक दिया है टीचर ने, लेकिन तुम्हारी स्ट्रेंथ उसने नॉर्मल कर दी, उसको मोलर दिया, तो उसका जल्दी आएगा, तुम्हारा बाद में आएगा।
जी जी। हाँ तो, तो एक ही है।
तो तुम करोगे, तुम करोगे बारह into point zero five into पचास, वो करेगा छह into zero point zero five into hundred, तो बारह पचास वाला भी छह सौ हुआ, छह इंटू सौ वाला भी छह सौ हुआ, लेकिन वो स्ट्रेंथ बदल दी, सैंपल अगर एक रखा। तभी हम लोग एग्ज़ाम में कहते हैं सामने वाले डेस्क पे मत देखो, अपना फोकस करो, हो सकता है तुम्हें स्ट्रेंथ अलग दे रखा। और ये चीजें अच्छी यूनिवर्सिटीज में तो हो, होती हैं, अब बाकी।